Well, so good morning, good afternoon, good evening to all of you. कैसे दोस्तों आप सबी लोग? I hope आप बहुत अच्छे होगे. मैं भी बहुत अच्छा हूँ. तो आज का हमारा revision session हम एक positive energy के साथ start करेंगे. एक लंबी सास लो. और कहो, जो भी हुआ, अच्छा हुआ. और जो भी होगा, बहुत अच्छा होगा. आए हम कुछ अच्छा करने. Welcome to mission sumber 2.0, जिसमें हम GST chapter wise chart revision देख रहे हैं. I hope आपको ये revision बहुत help कर रही होगी है. और definitely आपको एक insight देगी और आपको confidence super boost करेगी. और इस बार आने वाले exam में 80 पार. उसके आपको सोचना नहीं है. तो आज GST revision के topic जो रहेगे, वो रहेगे evable accounts and records. हाँ बेटा, थोड़ा scheduling में मैंने उपर नीचे topics कर किये हैं. अगर आप mission sumber का schedule follow कर रहे होगे, तो scheduling में topic था place of supply और उसके बाद में demand लेकिन पहले ये topic ले ले थे एवे bill accounts and records और उसके बाद में मैं कि जो पहले वाले topic है, वो cover कर लूगा. तो yes दोस्तो, I hope आप questionnaire पढ़ रहे होगे, तो मैं आपको यह कहोगा कि आप self पढ़ना चालू कर दे questionnaire. मेरे वीडियो अगर upload होगे होगे तो देख लो, नहीं तो मैं upload कर दूँगा chapter के पर, आपने अपनी study नहीं रोकना है, आप अपने अपना self study start कर देना है. चलिए दोस्तो, okay, तो revision start करते हो, और मैं आपको कह दूँ, यह revision आपके लिए बहुत helpful रहेगी, और मैं यह कहना चाहोगा कि इस वीडियो के description में जरूर देखिएगा, आपको सारे revision वीडियो का playlist मिल जाएगा, mission संभव के लिए कैसे subscribe करना है अगर आप first time देख रहे होगे, तो मैंने पहले वीडियो में आपको बता दिया है, YouTube पे लेक्शर फ्री है, और आपको अगर updated charts अगरे चाहिए, तो उसके लिए किस तरह से आपको login create करना है, subscribe करना है, मेरा पहला लेक्शर जरूर देखिएगा, और दुसरी बात, amendments as well as, मैं जो है, यहाँ पे questionnaire का भी playlist description, क्या हुआ है, description चरूर देखिएगा, तो चालू करते हैं, हमारा revision, पहला evable and then account and records, are you ready, yes or no, चलिए, तो बेटा, evable, यह topic को मैंने दो पार्ट में divide किया है, एक general discussion और एक यहाँ पे special discussion, general discussion में mostly हम क्या करने वाले हैं, कि general flow क्या है evable का, यह complete discussion इसमें देखेंगे, और उसके बाद में special discussion में, कुछ special cases में evable का status क्या रहेगा, evable कैसे बनाना पड़ेगा, उसके बारे में हम बात करेंगे, तो चलिए, आते हैं यहाँ पे, Okay, first part, what is an evable and why it is required, evable, यह नाम कैसे develop हुआ, वे मतलब रास्ता, और रास्तो का electronic बिल, उसको कहता है, कहा जाता है evable, Now, government का यह मानना है, कि जब इन्या में कोई भी goods ट्रांस्पोर्ट होगा, तो वो transportation का एक covering document चाहिए, especially transportation का, और वो एक covering document चाहिए, और covering document उसका नाम रखा गया evable, क्योंकि बहुत सी बार, जब आप by road ट्रांस्पोर्ट करते हो, तो in during inspection हुआ, यह जो भी आपकी inquiry हुई, तो उसका document आप electronically पहले ही file करके रखोगे, so that during investigation inquiry, या फिर आपके conveyance को अगर रुका जाए, तो already वो data government के पास होना जरूरी है, जिसको हम कहा जाता है evable, evable के बहुत सारे फाइदे है, जहां तक देखा जाए, जैसा मैंने कहा, कि evable जो file किया, तो no doubt, यह digital interference है, और यह cover करता है movement of goods को, सबसे बड़ा फाइदा इसका क्या हुआ, कि लोग जो fake invoices पे, fake invoices पे supply कर रहे थे, या fake invoices पे credit ले रहे थे, वो evable के थू substantially कम किया गया, कैसे हुआ sir, evable के थू substantially कैसे कम हुआ, प्रोसेस तो हम आगे देखेंगे, कि आप evable कैसे बनाओगे, प्रोसेस तो हम आगे देखेंगे, लेकिन जैसे आपको बताना चाहता हो, कि वो substantially कम हुआ, कैसे कम हुआ, जैसे आपको section 16-2, याद है section 16-2, yes sir, याद है, section 16-2 B की एक condition है, कि आपको ITC तभी मिलेगा, जब goods और services आपको receive होगी, तो ऐसे case में, अगर हम बात करें goods की, तो goods आपको receive हो गया, यह पता कैसे चलेगा, बहुत सी बार क्या होता है, सामने वाले ने fake invoice दे दिया, आपने fake invoice पे credit भी ले लिया, उसने बता दिया good dispatch, आपने बता दिया goods received, पर यह कैसे यहाँ पे prove होगा, कि goods receive हो गया, कैसे यहाँ पे, आपके supplier ने, यह आपने अगर उसका evable बनाया है, इसका मतलब goods यहाँ पे transport होगे है, और transport होगे आपको receive होगे है, तो now, इससे क्या हुआ, कि जो fake document पे credit थे, specially goods के, यहाँ पे control किया गया, आज मैं सच में बता दू, कि goods से related, fake invoices पे fraud करना, थोड़ा difficult है, as compared to service, क्यों यहाँ पे goods से related, आपके invoices तो होते ही है, साथ साथ में goods के movement का एक document उन्होंने रखा है, और वो document है evable, हाँ, अगर हम बात करें services की, तो बेटा, services के case में आज भी fake invoice बनते है, credit लिये जाते है, क्योंकि आपको यह पता है कि services जो है, यह intangible होती है, इसका कोई evable नहीं होता है, management consultancy, पांच मिनिट की, दी मैंने, दसलाक रुपे मेरा bill हुआ, उसको कोई challenge नहीं कर सकता है, तो service sector में आज भी, okay, fake invoices पे बहुत बड़ा scam चाल हो है, okay, उस पे जो credit लिया जा रहा है, पर ठीक है, government gradually अब उसको check कर रही है, control कर रही है, कि यहाँ पे किस तरह से उसको control किया जाएगा, लेकिन eva bill यह substantial role play कर रहा है, okay, to control our tax evasion in case of movement of goods, okay, next, आपको एक important बात बता दो, जो आगे हम discuss करेंगे, okay, eva bill जब भी goods move होगा, और आप जो भी conditions हम आगे देखेंगे, वो सारी conditions अगर fulfill करोगे, तो eva bill यह goods movement का document है, यह supply का नहीं, जब भी goods move होगा, तब eva bill जो है, बनाना पड़ेगा, now, यहाँ पे, okay, eva bill के और क्या benefit होगा, एक बहुर बड़ा benefit आपको यह बताना चाहोगा, और वो है hassle free movement, okay, hassle free movement of goods यहने क्या, जैसे, कोई goods, हम example करो, ट्रांसपोर्ट कर रहा है, okay, जम्मू एन कश्मिर से कन्या कुमारी, अब वो goods के transportation को, अगर बिच में कहीं रोकाना जाए, वेहिकल को, और वो वेहिकल continuous transport करे, तो 7-8 दिन में वो जम्मू एन कश्मिर से कन्या कुमारी पहुच जाता है, लेकिन eva bill आने के पहले क्या होता था, या पुराने excise law, VAT, या other laws में क्या problem जाती थी, okay, हर state के checkpoints पे आपको रुखना पड़त है, okay, verification हो रहा है, investigation हो रहा है, क्योंकि पहले क्या था, हर state के laws अलग थे, तो हर state को concern होता था, कई हमारे state में तो ये dump नहीं किया जा रहा है, कई goods हमारे state से smuggled तो नहीं किया जा रहा है, okay, कई, okay, गड़बड वाला goods तो है या नहीं है, तो ऐसे case में, हर state अपने checkpoints पे रो ऐसे कि इसमें क्या होता था प्रताय गया, जो transportation को आट दीन लगना है, जमवेन कश्मीर से कन्या कुमारी तक, okay, उसको 30 दिन लग जाते थे, okay, 40 दिन लग जाते थे, और अन्ने शचरी डिले होता था transportation में, और ये transportation डिले होने के वज़े से, उसकी cause भी बहुत बढ़ जाती लेकिन, आज इवे बिल आने के बाग, आपकी movement स्टार्ट होने के पहली, आप data electronically देते हो, और वो data जो आप electronically देते हो, वो all or India सब जगह available है, सुने मेरी बाग, okay, जो electronically data आप दे रहे हो, all or India सब जगह available है, okay, अब कोई checkpoint पर रोकने के जरुवत नहीं, checkpoint concept ही खत्म हो गया है, hassle अब vehicle में, specially transportation by road होगा, तो उसमें यहाँ पे RF device लगाए जाएगे, और वो RF device आपके यह जो toll plaza होते ही, यह toll होते है, उस पर वहाँ instrument लगाए जाएगे, तो जब भी आप road से आपका truck जाएगा, आपका truck रोड से जा रहा है, तो वो जो आपके toll points होगे, okay, वहाँ पे भी device ह और वो data आप capture करते रहेंगे, जैसे fast tech, fast tech कैसे capture करता है, वैसे ही, okay, वो data capture करता जाएगा, और वो GST department को continuous data देगा, कि आपका vehicle कहाँ पे, क्या है, okay, अभी कौन से रास्ते पे है, यहने किसी भी officer को, अगर रोकना रहा, तो वो उस vehicle की movement track कर लेगा, okay, और उस convince को रोक लेग कि यहां पे, अब हर checkpoint पे रुकने की जरुवत नहीं है, okay, अगर जब भी आपको doubt आता है, जैसे हम OLA में CAP को track करते है, उसी तरह से, अब आप, okay, convince की movement track कर पाऊगे, और जब भी कुछ investigation है, inspection करना है, तो उसको रोक पाऊगे, तो यह बहुत सारे फाइदे, evable के हैं, तो प compliance mechanism, whereby, okay, by way of digital interference, सुनिएगा, whereby way of digital interference, person causing the movement of goods, जो person goods की movement कर रहा है, before, and prior to commencement of movement of goods, आप सारी information, okay, यहां पे, evable portal पे दोगे, कौन से पोटल पे बिटा, evable portal पे दोगे, मतलब क्या, okay, यह एक तरह का digital interference compliance है, मतलब यह सारा compliance digitally करना पड़ेगा, okay, यह जो evable रहेगा, goods की movement का रहे यह कब बनाना पड़ेगा, prior to commencement of movement of goods, यहने goods की movement comments होने के पहले आपको बनाना पड़ेगा, और यह जो evable आपको बनाना पड़ेगा, okay, यह government का specially evable portal है, okay, उस पे आपको generate करना पड़ेगा, वह कैसे करना पड़ेगा, क्या information देनी पड़ेगी, उसके बारे हम आगे बात करे है, okay, तो यह था, कि evable का basic compliance mechanism, evable का relevance क्या है, importance क्या है, इससे हमें benefit क्या मिला, okay, relevant है, पहला, अगर हम देखेगे, तो hassle-free movement, okay, यहाँ पे अब आपको हर check point पे check नहीं किया जाएगा, सारे check points, and last point जो है, check, आपके जो eliminate the check boundary check post, तो जो check post होते है, वो सब खतम कर दिये गए, okay, जिसको भी, जो भी officer को doubt आएगा, वो officer जो है, यहाँ पे, आपके convince की movement track कर लेगा, उसको रोक कर चेक कर लेगा, okay, तो convince की movement track हो जाएगी, तो hassle-free movement, track the movement of goods, और control the tax evasion, यह बहुत-बड़ा important है, okay, कि जो यहाँ पे fake invoices पे, यहाँ credit लिए जा रहे थे, goods supply किये जा रहे थे, तो वो, okay, यहाँ पे evable के थुरू control किया गया, okay, और tax evasion जो हो रहा था, उस पर भी control किया गया, okay, तो यह था, यहाँ पे, okay, when evable and why it is required, अगर यह समझाओगा, तो one type कीजिएगा, बटा, अगर यह समझाओगा, तो one type कीजिएगा, चली, अब दूसरा यहाँ पे, who and when evable is required to be generated, okay, evable कौन generate करेगा, okay, and when it is required to be generated, वो कब generate किया जाएगा, okay, तो देखिये, okay, who, every registered person, ख्याल रहे, okay, evable जो generate करेगा, वो registered person होगा, every registered person, may be supplier or recipient, जांसर सुनियेगा, okay, every registered person, may be supplier or recipient, who causes the movement of goods, who causes the movement of goods, in relation to supply, okay, just a minute, just a minute, now, आप यहाँ पे, second part पे आजाओ, और यह second part जाओ, who and when evable is required to be generated, okay, तो अब देखियो, evable कौन generate करेगा, evable generate करेगा, registered person, okay, may be supplier or recipient, who causes the movement of goods, government कहती है, हम ऐसा नहीं करेगा, कि supplier कोई maintain करना पड़ेगा, हम यह भी नहीं कहते हैं, कि recipient कोई evable generate करना पड़ेगा, हमें बस इतना समझ में आता है, कि यहाँ पे, who causes the movement of goods, जो goods की movement करेगा, वो evable generate करेगा, तो यहाँ पे अगर supplier registered है, और वो supplier goods की movement create कर रहा है, तो ऐसे case में, यहाँ पे supplier evable generate करेगा, अगर recipient goods की movement कर रहा है, तो recipient यहाँ पे evable generate करेगा, जैसे, और evable की कब आपको generate करना पड़ेगा, in relation to supply, अगर आपका transaction supply होगा, supply होगा मतलब क्या, supply होगा मतलब section 718 के साब से, sale, transfer, barter, exchange, lease, rental, disposal, made or agree to be made for consideration in the course of adherence of business, okay, तो अगर आपका supply है, 7-1-A का, या फिर आपका जो supply है, वो 7-1-C, schedule 1, चार पैराज, और के पहला permanent transfer of business asset on which ITC is taken, या आपका supply related को है, या dim distinct person को है, principle to agent या agent to principle, जा agent अपना invoice issue कर रहा है, तो इस टाइप के supply होगे, तो जब भी supply में goods की movement हो रही है, सुनना, जब भी supply में goods की movement होगी, आपको evay bill generate करना पढ़ेगा, now second वाला point बड़ा important है, वो क्या, reason other than supply, okay, ख्याल रहे, evay bill is not an invoice, evay bill is a document of movement of goods, I repeat, evay bill is a document of movement of goods, तो ऐसे case में supply हैं नहीं है, stock transfer है, okay, let's take example, in a state, समझे लो, महराष्टर में आपकी branch है, okay, और आपने single registration लिया हुआ है, आपने separate registration नहीं लिवा है, और under single registration आपकी 20 branches है, तो आप अपने ही branches में transfer कर रहे हो, under rule 55 चाला, under rule 55 चाला, तो वो भी case में आपको evay bill लगेगा, तो supply होगा, तो भी evay bill लगेगा, other than supply होगा, तो भी evay bill लगेगा, okay, other than supply होगा, तो भी evay bill लगेगा, और तीसरा लिखे है, due to invert supply from unregistered person, okay, मतलब क्या, अगर आपका supplier unregistered है, सुनिएगा, आपका supplier unregistered है, और लेने वाला registered है, तो ऐसे केस में evay bill, okay, जो recipient है, जिसका invert supply है, जिसने unregistered बंदे से supply किया है, तो recipient जो registered है, उसे evay bill लगेगा, तो एक बार फिर से, यहाँ पे तीन पॉइंट समझ लीजिएगा, evay bill आपका बनाओगे, एक, आपका जो supply है, आपका goods का moment है, और goods का moment because of supply होगा, तो ऐसे केस में evay bill लगेगा, जुसरा other than supply होगा, यहने stock transfer या कोई भी moment होगा, तो evay bill लगेगा, और अगर किसी recipient जो registered है, और वो यहाँ पे purchase करता है unregistered से, तो उसका supply, अगर unregistered से invert supply होगा, तो उसको evay bill generate करना पड़ेगा, अब आपका एक सवाल होगा, कि sir, supplier और recipient दोनों unregistered होतो, तो आगे हम देखेंगे, अगर supplier unregistered है, recipient unregistered है, तो यह case में evay bill जो generate करता है, वो transporter generate करता है, कौन करता है बेटा, transporter generate करता है, value exceeds Rs. 50,000, मतलब क्या, evay bill छोटे consignment में नहीं लगेगा, आपने pen खरीदान, pencil खरीदान evay bill नहीं बेटा, अगर उन्होंने एक value limit रखी है, और यह value limit है 50,000, अगर आपकी consignment value exceeds 50,000, तो वो case में evay bill यहाँ पे generate करना पड़ेगा, अब मैं आपको बता दूँ, कि यहाँ पे CGST Act में, जो rule 138 है, CGST Act का जो rule 138 है, उसमें limit दी है 50,000, लेकिन SGST Act में कुछ states ने, ओके evay bill के rule ऐसे ही बनाया है, पर कुछ state ने, यहाँ पे limit रखी 1,00, रुपे है, हमें अगर आपके state में, जैसे Delhi लो, या कोई अधर state है, जिसमें करना टका लो, वहाँ पे एक लाग का limit है, हमें exam में एक लाग का limit नहीं लिखना है, हमें CGST का rule फॉलो करना है, और CGST का rule में, यहाँ पे limit कितना दिया है, वीटा, 50,000, सर, सर, यह एक लाग कहा लगेगा, मैं आपको बता दू, अगर आपका interest rate supply है, और आपके interest rate supply है, तो state के evable rules लगते हैं, और वो interest rate supply है, केस में, state में जो limit दी गई है, एक लाग रुपे, तो ठीक है, वो आपको follow करना पड़ेगा, लेकिन जब आपका interest rate supply होगा, interest rate supply होगा, तो वो case में आपको central, याने rule 138 follow करना पड़ेगा, और 50,000 का ही limit follow करना पड़ेगा, क्या मतलब सर, हम ऐसा समझे, क्या हम ऐसा समझे, कि यहाँ पे interest rate के लिए, यहाँ जो है, वो अलग rule है, और interest rate के लिए, इवे बिल के अलग rule है, नहीं, rule exactly what to what same है, लेकिन I want to conclude, आपको जो है, एक्जाम में, इवे बिल का limit, जो refer करना है, वो यहाँ पे rule 138 के हिसाफ सरी, आपको refer करना है, और वो कितना refer करना है, बिटा, 50,000, यह समझा क्या, यह समझा होगा, तो बताईए, और के तो consignment value, exceeds rupees 50,000, अब धान रखना, यहाँ पे word, exceeds rupees 50,000, तो आपक इवे बिल बनाना है, इसमें दो पार्ट है, इवे बिल जो है, आपका voluntary और mandatory, जान से देखिएगा, इवे बिल जो है, voluntary और mandatory, तो अब अगर value 50,000 के उपर है, तो तो mandatory हो जाएगा, लेकिन, अगर आपकी consignment value, सुनिये जान से, अगर आपकी consignment value, 50,000 से नीचे होगी, तो यह है, हाँ, अब यहाँ पर देखिएगा, कि आपकी consignment value, okay, consignment value 50,000 के नीचे होगी, तो government कहते है, voluntary, हम यहाँ पर, okay, आपको force नहीं करेंगे, तो if consignment value is 50,000 or less, तो आपको बनाना है तो बना, नहीं बनाना है तो मत बना, okay, तो consignment value 50,000 or less, तो वो voluntary है, लेकिन mandatory cup है, अब यह ती conditions, careful देखना, कि आपको evable mandatory cup है, अगर आपकी consignment value exceeds 50,000, I repeat, exceeds 50,000, तो evable compulsory हो जाएगा, दूसरा, okay, दूसरा, यह दो पॉइंट, very, very important, okay, यह दोनों पॉइंट बहुत important, यह वाला और यह वाला, okay, job work होगा, okay, अभी हमने जैसे job work के concept पढ़े, okay, अगर आप goods job worker को भेज रह है, सुनो, आप goods job worker को भेज रहे, तो evable either principal बनाएगा, या job worker बनाएगा, अगर job worker registered होगा, तो, दोनों में से कोई भी बना सकता है, who causing the moment of goods, और यहाँ पर, अगर यह moment interstate moment होगी, अगर यह moment interstate moment होगी, तो evable compulsory है, irrespective of consignment value, okay, एक बार फिर से, अगर आप goods किस को भेज रहे job worker को, तो evable principle या job worker, दोनों में से कोई भी बनाएगा, okay, who causing the moment of goods, और अगर आपका job worker other state में है, और आपके goods की moment interstate होगी, तो यहाँ पर irrespective of value, आपको evable बनाना पड़ेगा, फिर एक रुपे की क्यों ना value हो, मतलब सर यह हुआ, कि अगर हमारा job worker intra है, intra है, तो 50,000 की limit है, तो 50,000 की limit है, लेकिन दो ऐसी cases है, कि जहाँ पर आपका value एक रुपया भी होगा, तो भी आपको evable बनाना पड़ेगा, okay, एक हुआ job worker, जहाँ interstate movement होई, और दूसरा handy crop goods, अगर आपको section 24 याद होगा, I repeat, section 24 याद होगा, तो आपको याद होगा, कि handy crop goods, handy crop goods मतलब क्या, okay, section section 24 का sub clause 1 कहता है, कि अगर आप interstate movement करते हो, तो आपको registration compulsory है, कुछ यादा रहा है, अगर आप interstate movement करते हो, तो आपको registration compulsory है, okay, लेकिन उसके दो exceptions मैंने पढ़ाया थे detail में, पहला, कि अगर supply app service होगा, और interstate service क्यों ना हो, तभी आपको यहाँ पे basic threshold मिल जाएगा, और दू section exempted from obtaining registration under section 24 1 and 2, मतलब आपको registration करने की जरुवत नहीं है, till threshold, till threshold, आपको registration करने की जरुवत नहीं है, even though handicraft goods, आप interstate movement कर दो, लेकिन वहाँ पे भी अगर आप पढ़ते हो, और यहाँ पे भी पढ़ते हो, तो मैं आपको फिर से याद दिला दू, वो दो condition पे आपको handicraft goods allowed थे interstate movement with threshold exemption limit, कौन से दो case में, कि आपके पास span होना जरूरी है, यादार है आपको, आपके पास span होना जरूरी है, और आप evable बनाओगे, irrespective of value, कुछ भी हो, आप evable बनाओगे, तो दो ऐसी cases है, कौन सी, job work और handicraft goods, ध्यान सुनिएगा, job work और handicraft goods, जो case में, अगर interstate movement होगी, तो आपको evable बनाना ही पड़ेगा, irrespective of value, बाकी case में, अगर आपकी consignment value, पचास हजार से ज्यादा होगा, तो आपको evable बनाना पड़ेगा, अगर ये दोनों point समझ में आया होगे, तो आप जे type करो, मतलब आपको ये दोनों point clearly समझ में आ आ गए, now, ओके, तो अब ये evable कौन, तो every register person who causing the moment of goods, ओके, आपको, every register person who causing the moment of goods, उसको evable बनाना पड़ेगा, बहुत सी बार एक सवाल आता है, कि सर, क्या जरूरी है कि हमी evable बना है, क्या हम ये evable की authority, ECO को, जो electronic commerce operator है, सर, मैं Amazon के थुरू supply कर रहा हूँ, मैं flip card के थुरू supply कर रहा तो मैंने, okay, Amazon को ये authority दे दिए, कि आप evable बना लो, और Amazon तो आपसे ये लेती है authority, क्योंकि बताओ कि आपको, Amazon जो है, यहाँ पे, okay, वो, यहाँ बहुत ज्यादा strongly बिलियो करती है, यहाँ पे fast delivery of goods, अब आपने अगर evable बनाने के लिए delivery late कर दिया, dispatch late कर दिया, तो उनका जो image हो खराब हो जाएगा, इसलिए ऐसे situation में, Amazon जो है, okay, यहाँ तो आपसे खुद authority ले ले ला है, कि आप tension मतलो, हम evable बना लेंगे, फटाफट evable बना के goods का dispatch कर देंगे, तो ऐसे case में, okay, क्या मैं SEO को, या courier agency को, या transporter को, मैं यहाँ पे authority दे सकता हो, क्या, कि evable वही ब जाओगा, तो आप, okay, यहाँ पे SEO type करो बिटा, तो yes, यहाँ पे discussion को आगे बढ़ाएगे, तो यहाँ लिखा है कि part A, सर यह क्या होता है part A, तो चलिए, अब थोड़ा आगे के discussion में जाते है, okay, आप evable जनरेट कर रहे हो, evable का form होता है, ewb01, okay, आपका form होता है, यहाँ लि पोर्टल पे जाने के बाद आप evable जनरेट कर रहे हो, इसमें आपके सामने दो पार्ट है, तो चलो, मैं, okay, मेरा goods truck ready है, यहाँ जो भी goods की movement कर रहा हो, okay, सब ready है, okay, मोबाइल में जा रहा हो, okay, पोर्टल पे जा रहा हो, evable पोर्टल पे, मेरा GSTN डाल रहा हो, okay, मेरा जो G information आप अच्छे से समझ लो, पहला, okay, मुझे GSTN of the supplier, supplier अगर evables, okay, supplier generate कर रहा है, तो supplier का GSTN, okay, recipient भी generate कर रहा होगा, okay, तो भी उसको supplier का GSTN डेना पड़ेगा, अगर supplier unregistered है, तो भी यहाँ देने की जरुवत नहीं है, वहाँ option आता है, unregistered का, लेकिन अगर supplier का GSTN है, त इसरी के example, मैं पुने से dispatch कर रहा हूँ, तो क्या मुझे पुरा detail address देने पड़ेगी, कि पुने का यहाँ पे यहाँ पे यह address नहीं, okay, मेरा just postal pin code होगा, I repeat, postal pin code होगा, तो जो भी होगा, 44460, okay, 26001, जो भी होगा, तो मैं postal pin code यहाँ पे दे दूगा, पोस्टल pin code more than enough है, उस पे भी पुझे बेजना है, वहाँ का pin code लेना पड़ेगा, अरे recipient का pin code है क्या, नहीं है, तो चलो recipient का pin code लेलो, okay, invoice में लिखाऊगा, ता अच्छी बात है, okay, तो recipient का pin code आपने trace करके वो डाल दिया, उसके बाद में document number, और मैं आपको बताता हूँ, यह सारी information अगर आप e-in के लिए और e-way bill के लिए बेज देता है, okay, तो यह सारी information वहाँ भी दिया, तो भी चलेगा, चलो, next, document number, document number मतलब क्या, अगर आपने invoice बनाया होगा, तो invoice number, आपने bill of supply बनाया होगा, तो bill of supply, आपने transfer चालान बनाई होगी, तो transfer चालान, उसका number आपको देना पड़ेगा, document पाइपने बनाई होगा, तो फॉर डिजिट, यहाँ पे अलगा, invoice के HSN code की लिमिट अलग है, और e-way bill के HSN code की लिमिट अलग है, यहाँ पे पांच करोड तक होगा, तो दो ही डिजिट के HSN code आपको देने पड़ेंगे, और पांच करोड के उपर होगा, तो यहाँ पे 4 ड transportation, by transportation के क्या reason है, वो भी आपको देना पड़ेगा, चलिए, यह तो आप part A, of e-way bill, okay, part B क्या है, क्या सर एक्जाम में पूछते हैं, नहीं, पर आपके knowledge में होना जरूरी है, part B में आपको vehicle number, चलो part B open होगा, vehicle number, vehicle number for road, okay, जैसा, specially road के case में, vehicle number, अगर आपका train से जा रहा होग e-way bill बनाना पड़ता है, okay, air से जा रहा है, तो e-way bill बनाना पड़ता है, okay, अगर आपका goods, यहाँ पे, अगर आपका goods train से जा रहा है, e-way bill बनाना पड़ता है, vehicle, मतलब सारे mode of transport पे e-way bill बनाना पड़ता है, पर especially by road होगा, तो आपको उस vehicle का number, यहने truck number डालना पड़ता है, रोड के case में थोगा स्ट्रिक्ट है, आपको part B में उसका truck number डालना पड़ता है, और transport document, आपका transport document number मतल आपका freight number, railway receipt, RR number, lorry receipt वगरे, जो भी transport airway, airway bill, airway bill होगा, तो airway bill number, यह आपको transport document का जो number है, वो डालना पड़ेगा, और इस तरह से part A और part B की information complete करनी पड़ेगी, अब मैं थोगा practical है, प्रस लेता हूँ, बहुसी बार क्या होता है, बहुसी बार part A की information, जो register person है, वो complete कर पाता है, क्योंकि अभी तक जो truck से जाने वाला है, वो truck final नहीं हुआ, जैसे मैंने अपने, okay, transporter को call किया, भाई, goods Delhi बेजना है, transporter ने का कि sir, आप एक काम करो, यहाँ पे goods लेके आजाओ, okay, जो भी truck जाएगा, मैं बेज़ दूगा, अब मैंने क्या किया, मैंने क्या किया, अभी तक उसने मुझे freight note नहीं दिया है, या उसने मुझे transport document नहीं दिया है, इसके वज़े से part B की information मेरी pending है, तो ऐसे case में बहुत सी बार, okay, जो evable generate करेगा register person, वो transporter को assign कर देता है, या courier agency को assign कर देता है, या फिर यहाँ पे, okay, ECO को assign कर देता है, कि एक काम करो, part B की information आ आप generate कर रहे है, उसका link उसको, okay, वो transporter को transfer कर देता है, कि आप part B की information आप complete कर लो, तो accordingly, part B की information कभी-कभी transporter भी complete कर लेता है, साथ-साथ में बहुत सी बर ऐसा है, कि register person, part A और part B, दोनों की authority, या रजिस्टर person, part A और part B की authority, दोनों की ECO को, courier agency को, या transporter को देता है, तो ए या फिर, वो part A की information complete कर देगा, part B, transporter को assign कर देगा, कि तो complete कर ले, या फिर, part A और B, दोनों information complete करने के लिए, वो transporter को, या courier agency, या ECO को assign कर देगा, okay, यह वाला part समझा क्या, okay, यहाँ पर, ठीक है, part A और part B, यह समझा होगा, तो A, B टाइप करो, यह मुझे समझ जाएग if return not file, for two consecutive tax period, okay, और two month और quarter, यह थोड़ा हम आगे पड़ेगे, okay, क्या है कि अगर आपने दो tax period के return नहीं दिये, okay, दो tax period के return नहीं दिये, या दो month या quarter के, मतलब composition ले भी होगी, तो आपने GSTR 1 नहीं दिया, दो tax period का, या दो month का आपने GSTR 3 भी नहीं दिया, या दो tax period का GSTR 4 नहीं दिया, CMP 08 नहीं दिया, तो आपका evable block कर दिया जाता है, आपका evable freeze कर दिया जाता है, जिसके बारे में हम आगे पड़ेंगे, दुसरा एक important point क्या है, okay, और यह वाला important point यहाँ पर यह है कि, if distance, देखो, if distance up to 50 km within state और union territory, in case of transportation from place of business to transporter's place, तो फिर evable optional है, okay, यह वाल part B वाला, हाँ, वहाँ पर भी evable generate करना पड़ेगा, पर part B specially, okay, यहाँ पर लिख देता हूँ, part B, part B, जो है, part B optional है, okay, अब देखो, क्या होता है, जैसा, मेरा जो है, transporter है, जो goods को देली लेके जा रहा है, okay, जो goods को देली लेके जा रहा है, और वो transporter पुना के बाहर है, और लगबग यहाँ से 25 km है, याने वो transporter कह रहा है कि नहीं, okay, sir में truck अंदर नहीं बेजुगा, आप goods जो है, आपके दो-तीन जो boxes है, जिसकी value 50,000 के उपर है, तो आप boxes मेरे, मेरे transport house तक लेका जाओ, okay, और फिर यहाँ से में truck से बेज दूगा, अब मैंने, okay, एक auto carriage वाले को मैंने का रुग जा भाई, auto carriage वाले रुग जा, यह दो box लोड कर ते रेस में, और वो 25 km दूर जो transporter महा ली जाना है, मतलब उसका distance जो है, okay, यहाँ पे, जहाँ तक देखा जाए, 50 km के अंदर है, यह समझ लो, example लो Delhi, Delhi में कोई businessman चाननी चोग पे है, अब चाननी चोग इतन अब उसने जो है, Delhi के बाहर एक transporter था, और वो transporter को, okay, एक छोटे से auto carriage में डालके goods को भेज दिया, अब auto carriage में डालके goods को भेज दिया, तो अगर distance 50 km के अंदर है, within a state, मतलब interstate नहीं, state के अंदर, और 50 km के अंदर है, तो क्या वहाँ पे evay bill बनाने पड़ते हैं, यहाँ पे main transporter तक, और transporter place तक, और उसके आगे दूसरा evay bill, तो पहला जो evay bill बनेगा, 50 km के अंदर जिसका transporter है, within a state, तो वो case में, आप specially goods लेके जा रहे हो, transporter place तक, तो वो case में सिर्फ आपको part A की information देना पड़ेगा, part B की information देने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, okay, वो optional है, देना ह तो दो, नहीं देना है, तो दो, वो auto वाले का, जो auto carriage है, उसका vehicle number देना है, तो दो, नहीं तो मत दो, हाँ, लेकिन फिर आपको एक और evay bill generate करना पड़ेगा, और वो evay bill जो generate करना पड़ेगा, वो transporter के place से, तो आप जो भी state को बेजना चाहते हो, या जो भी city को बेजना च कीजिएगा, हम third concept पे थे, okay, तो three type कीजिएगा, यहाँ पर, चलिए, उसके बाद में next, determination of value, value कैसे determine होगी, अब जैसे हमने यहाँ पे देखा, कि आपकी consignment value, evay bill बनाने के लिए 50,000 के उपर होनी चीए, तो mandatory evay bill generation, okay, अगर आपकी consignment value exceeds Rs.50,000, value कैसे determine होगी, तो value जो determine होग यहाँ पे as per section 15 determine होगी, as per section 15 determine होगी, section 15, 15, 1, 2, 3, अगर आपको याद होगा, read with rules, rules भी यहाँ पे consider किये जाएगे, तो 15,1 में transaction value, 15,2 की addition करके, और discount काट कर, और अगर आपका valuation rule, rule में होगा, rule 27, 28, 29, 30, 31, okay, या 32, उसके साब से जो भी value होगी, वो value ली जाएगी, okay, और व तो section 15 के साब से value आपकी निकाली जाएगी, तो sir section 15 से, लेकिन इसमें खास बात है, जिसके उपर हम आगे problem यहाँ पे देखेंगे, okay, पर यहाँ खास बात क्या है, okay, खास बात यह है कि, आप जब जो consignment की value निकाल रहे हो, तो इसमें GST include करोगे, आप GST include करेंगे, okay, GST include कर लो, आपकी consignment की value है, just a minute, बेटा, सभी calculator लो, आपकी consignment की value समझ लो, 48,000, section 15 के हिसाफ से, आपकी consignment की value है, 48,000, into उसके ओपर 18% GST है, 18% GST है, plus equals to, तो आपकी consignment की value, 56,640 है, तो GST add कर, I repeat, GST add कर कर आपको value लेनी है, for, for evable, evable, मतलब, आपकी consignment value 56,000, 50,000 से ज़्यादा है, तो आपको evable यहाँ पे generate करने पड़ेंगे, very important point, अगर मैं section 15 पढ़ू, तो section 15 to A कहता है, कि जब भी आप value determine करोगे, section 15 to A कहता है, कि जब भी आप value determine करोगे, तो आप taxes को exclude करोगे, ठीक है, तो हाँ बेटा, taxes को वैसे तो exclude करना पड़ता है, लेकिन जब आप consignment value for evable निकार रहे हो, तो वो case में आपको taxes को include करना पड़ेगा, तो यह taxes को include करके, आपको देखना पड़ेगा, कि 50,000 क्रॉस हुआ है, या नहीं हुआ है, अगर आपका 50,000 क्रॉस हो गया, तो आपको यहाँ पे evable बनाना पड़ेगा, तो यह जो है, GST element add करना पड़ेगा, specially for evable, लेकिन exclude, exclude क्या बेटा, तो value of exam supply, value of exam supply, चलो, okay, let's take example, अगर आप calculator लेते हो, आपका यहाँ पे, ठीक है, अब देखो एक example लेते है, कि समझ लो, आपका 30,000 का taxable supply है, और 25,000 का exam supply है, तो total कितना हुआ आपका 55,000, 55,000 और taxable supply है पे GST तो वो क्या कहते है, अब आपका client मेरे पास आगया, okay, और वो पूछ रहा है, समझ लो, कोई client है, और मेरे पास आगया, पूछ रहा है, कि सर मुझे evable बनाना पड़ेगा, क्या, एक ही बिल में में दो गूर्स बेज रहा हूँ, एक taxable value 30,000, okay, 30,000, और यहाँ पे exempted value 25,000, okay single invoice है, so should I generate the evable, okay, what I will say, wait, okay, now value of exam supply, okay, should be excluded, one very important point, if you are exclusively supplying exam supply goods, like vegetables, like fruits, etc., which is completely exempted, then no need of generation of evable, and no need to generate evable, exam supply को evable नहीं लगता है, exam supply includes nil rate supply, only exam supply, non-taxable supply, जिसको evable नहीं लगता है, और if you are making two combined supply of taxable and exam, आप combine supply कर रहे हो taxable and exam को, तो exclude the exam, अगर आप exam exclude कर देते हो, तो आपका 30,000 रुपे का supply है, plus उसके ओपर समझे लो 18%, यहाँ पे GST, अगर वो भी add कर दो, तो 35,400 ही होगा, अगर 35,400 होगा, तो no need to generate evable, I hope you understood, अगर यह आपको determination of value समझ में आया होगा, तो four type कीजिएगा, मतलब यहाँ बेटा, मैं समझ जाओगा कि yes, okay, यह concept आपको अच्छे से समझ में आ गया है, उसके बाद में next, next, when evable is required to be generated, आपको evable कब generate करना पड़ता है, okay, तो उसके बारे में और थुड़ा और detail में discuss करते है, उसके बारे में और insight लेता है, ठीक है, समझ में आया है क्या आपके, yes or no, बताओ बटाओ बटाओ, चलिए, when evable is required to be generated, वो क्या करते है, यहाँ पर, goods transported by road, goods transported by railway, goods transported by air or vessel, okay, आपका goods by road जा रहा होगा, आपका goods by rail जा रहा होगा, आपका goods by air या vessel जा रहा होगा, okay, जायन से सुनिएगा, okay, तो सबसे पहले लेते हैं कि आपका goods by road जा रहा है, तो अगर road जा रहा है, तो evable to be generated before moment of goods, very important, evable to be generated before moment of goods, याने moment start करने के पहले आपका evable generate हो जाना चाहिए, मतलब क्या, मतलब आप side में लिख सकते हो, okay, part A, part A, plus part B, part A, plus part B, okay, दोनों information, part A, plus part B, ये दोनों information आपकी complete हो जानी चाहिए, okay, आपकी complete हो जानी चाहिए, okay, regarding to road transport, याने, okay, sir, part A मैंने complete कर दिया, तो क्या मैं movement start कर सकता हो, नहीं, okay, part A, plus part B, दोनों भी information आपकी complete होनी चाहिए, तो ही आप जो है, या आप एक goods की movement कर सकते हो, चलिए sir, ये समझ में आ गया, by road होगा तो, अब road में मैं और दो पार्ट करना चाहोगा, okay, road के case में और दो पार्ट, अगर आपका self transportation होगा, सुनिए यहाँ पे, अगर आपका self transportation होगा, और third party transportation होगा, और फिसरी self transportation हैने क्या, मतलब आप खुद के vehicle पे, या hired या public convention से लेके जा रहे हो, okay, याने आपने transport agency appoint नहीं की, आपने transport agency appoint नहीं की, आपका खुद का vehicle होगा, या आपने hire किया होगा vehicle, okay, तो और आपने एक मैने के लिए truck hire कर लिया, दो मैने के लिए truck hire कर लिया, या कोई public convention से लेके जा रहे हो, government बसे से है, government यह है, उससे लेके जा रहे हो, तो फिर part A और part B, दोनों भी information, register person को complete करनी प vehicle में लेके जा रहे हो, तो ऐसे case में, part A और part B, दोनों भी यहापे information, register person को complete करनी पड़ेगी, लेकिन अगर आप third party, याने transporter को appoint कर रहे है, transporter को appoint कर रहे है, तो यह case में आप ऐसा कर सकते हो, कि part A की information आप complete कर दो, who causing the moment of goods, लेकिन part B की information के लिए, आप transporter को assign कर सकते हो, कि ठ specially किस के बारे में देख रहे है, अब यह specially बात कर रहे है, जब goods की movement है, और वो goods की movement, transportation by road होगी, okay, transportation by road होगी, sir, अगर transport के case में, क्या यह जरूरी है, कि part B की information, हम transporter को यह दे, नहीं, आप भी complete कर सकते हो, यह तो अची बात है, अगर आप complete कर दो, यह तो बहुत अची बात ह होगी, तो वो unregister के case में, उसको unique enrollment number, सुनिएगा, unique enrollment number लेना पड़ेगा, यह unique enrollment number का concept, जब मैंने accounts and record का चार्ट पड़ाया था, तब भी लिया था, तो unique enrollment number उसको लेना पड़ेगा, और GTA जो registered है, और उसका single registration होगा, तो उसको evable में GSTN code करना पड़ेगा, और अगर GTA के multiple registration ह है, okay, GTA के multiple registration है, okay, हर state में registration है, और यहाँ पे बहुत सी बार register person को, sorry, बहुत सी बार register person GTA को appoint करता है, कि चाल यार, तो हमारे मेरे भीयाप पे part B को complete कर दे, तो और वो registered है, पर उसके multiple registration है, तो ऐसे case में, जब part B की information, transporter complete कर रहा है, तो वो case में, उसके इतने सारे GSTN, जो उसक complexity क्रियेट करता है, तो अगर उसके multiple registration है, तो फिर उसको एक common UEN मिलता है, UEN मतलब unique enrollment number, याने वो multiple GSTN use ना करते हुए, एक just common UEN भी evable में use कर लेता है, तो भी चलेगा, एक बार फिर से, there is a difference between unique enrollment number and common unique enrollment number, unique enrollment number मतलब unregistered के case में, और common unique enrollment number मतलब क्या, कि multiple GSTN है, okay, क्योंकि व multiple GSTN है, तो वो complexity क्रेट करता है, evable generate करने के लिए, तो फिर ऐसे GTA जो है, वो common UEN ले सकते है, और कि ये concept समझाओगा, तो बिटा, five type कीजिएगा, okay, मैं सच मैं कहता हूँ, ये concept इतना easy way में आपको present करके दे दिया है, okay, कि जब हम, आप text पढ़ोगे, आपको दो पढ़ना ह आगिया है, okay, next, हम बात करते, validity of evable, evable की validity क्या है, अब देखो, validity of evable, अब जो आप evable generate करते हो, इसकी एक time होता है, और अगर आपने evable generate किया है, तो within that time, आपको goods को transport करना है, okay, within that time, goods को transport करना है, okay, अगर within that time, आप goods transport नहीं कर पा है, तो वो situation में, आपको extension के लिए अपला करना है, तो अब देखो क्या है, okay, अब यहाँ पर देखो क्या है, वो validity, थोड़ा मैं इस concept को और समझाओगा, validity of evable, other than over-dimensional cargo, and in case of over-dimensional cargo, अब यह other than over-dimensional cargo, पहला concept को समझ लो, मतलब आपके cargo जो है, बड़े-बड़े cargo नहीं है, अब यह over-dimensional cargo क्या होता है, तो वह आपको करो, अब ही Google search में डालो, ओर-dimensional cargo, ऐसे images आपके सामने आईगी, कि बड़े-बड़े truck है, आपने देखे होगे, और बड़े-बड़े machines and pipes उसमें loaded है, okay, उसको कहते है, ओर-dimensional cargo, उसको आप, उसके definition में नहीं जाएंगे, और ना हमारे लिए important है, under motor vehicle act and etc., बस आप images से समझ ले ना, exam में कोई पूछने वाले नहीं, okay, बड़े truck है, okay, बड़ी-बड़ी machines उसके अंदर लगी है, okay, वो जो है ना, truck, ऐसे tires, जिसको 30-32 tires होते हैं, बड़ी-बड़ी machine उसमें, बड़े-बड़े pipes उसके लगे रहते हैं, उसको कहते है, और-dimensional cargo, okay, तो अगर आपका truck, जिसम इवे-बिल की validity मिलेगी, मतलब आपका, यहाँ पे, जो, देखो, 200 km का भी transport है, okay, आपका journey 200 km का ही है, तो आपको एक दिन का इवे-बिल मिलेगा, यहने, government यह मानती है, कि आप एक दिन में 200 km कम्प्लीट कर सकते हो, okay, एक दिन की validity होगी, sir, अगर मैंने एक दिन के अंदर 200 km कम्प्लीट नहीं किया, और goods को नहीं पहुचाया, तो नहीं पहुचाया आपने एक दिन के अंदर goods को, और उसके बाद में अगर आपका truck पकड़ा गया, तो बेटा पूरी बारात आएगी, हो सकता है goods confiscate हो जाए, हो सकता है आपके उपर penalty हो जाए, क्यों, क्योंकि आपका इवे बिल expire हो गया, उसके बाद में भी आपका road पे truck दीख रहा है, और वो पकड़ा गया, तो पूरी बारात आएगी, इसलिए आपको एक दिन के अंदर 200 km कम्प्लीट करना ही पड़ेगा, तो अप टू 200 km, मतलब वो 50 km हो, 100 हो, 150 हो, आपको एक दिन का इवे बिल मिलेगा सर पर कोई union reason के वज़े से मैं, okay 200 km कम्प्लीट नहीं कर पाया, accident हो गया, या strike हो गयी, या फिर कोई यहाँ पे, कोई other union reason है, okay, तो यहाँ पे भारत जोड़ो आंदूलन है, okay, रास्ता ब्लॉक हो गया, तो ऐसे case में क्या करें तो, ऐसे case में कुछ नहीं है, मोबाइल में ज अंदर आप extension ले लो, आपको और extension मिल जाएगा, simple procedure है, okay, तो यह देखा आपने, जहाँ तक है, other than, or dimensional car को, sir, अगर मेरा, okay, जो route है, उसका distance जो है, 200 km से जादा है, sir, यह distance कैसे पता चलता है, यह distance आपके pin code के base में मिल जाता है, okay, मतलब, evable की खुद की website है, या other website पे आप, okay, distance easily calculate कर सकते हो, क्योंकि आपने, place of dispatch का pin code डाला हुआ है, और destination का pin code डाला है, तो उसके base पे आपको एक approximate distance मिल जाता है, okay, तो वो आप यहाँ ले सकते हो, अगर, sir, मेरा जो distance होगा, वो 200 km से जादा होगा, तो, okay, जैसा 300 km का distance है, जहाँ गुर्स मुझे पाँचाना है, तो वो कहते है, for every additional 200 km और पार्ट दे रहो, यहने, additional 200 होगा, यह उसका पार्ट होगा, समझ लो, 100 होगा, 50 km होगा, okay, यहने, अगर आपका 200 यह उसका पार्ट होगा, तो, one additional day आपको और मिल जाएगा, मैं तो यह कहता हो, आपका 205 km होगा, come on, come on, कितना 205 km होगा, तो अभी आ इवेबिल बना रहा है, यह बड़ी बात है, okay, तो ऐसे situation में, okay, 1 km भी extra होगा, 200 से, तो आपको एक दिन extra मिल जाएगा, let's take a example, okay, आपको goods ट्रांसपोर्ट करना है, और 750 km ट्रांसपोर्ट करना है, कितना ट्रांसपोर्ट करना है, 750 km ट्रांसपोर्ट करना है, तो यह केस में कितने दिन का इवेबिल आपको मिलेगा, okay, हर 200 पे एक दिन, और पार्ट पे भी आपको एक दिन मिलेगा, तो मेरे हिसाब से, आपको चार दिन का इवेबिल मिल जाएगा, okay, चार दिन का इवेबिल मिल जाएगा, तो यह था, other than over-dimensional cargo, now, in case of over-dimensional cargo, तो वो केस में limited 20 km, तो कि और multi-model shipment होगा, अब यह multi-model shipment, where one lake in the, okay, one lake in the ship of above options are available, समझ लोग मुझे यहां से goods भेजना है, विशागा पटना हूँ, okay, यह concept को समझ लेना, okay, यहां से goods भेजना है, विशागा पटना हूँ, उसमें मैं multi-model shipment यूज कर रहा हूँ, भई, यह multi-model shipment क्या होता है, द्यां मैं, और ship से जाएगा विशागा पटनाम, और विशागा पटनाम से वापस ट्रक में लोडो के customer destination जाएगा, यहांने मैं उसमें multi-model shipment यूज कर रहा हूँ, और यह जो, sorry, और बेटा यह जो वाइज है, यह जो पूरा वाइज है, यह जो वाइज है, यह जो वाइज है, य यह provision नहीं अपला होगी, अगर उसमें एक, एक lake ship में है, तो फिर multi-model shipment होगा, तो आपको, अब बोट options are available, मतलब, आपका ओर dimensional cargo हो और ना हो, उससे लिना देना नहीं, अब 200 km वाला, यह 20 km वाला option ले सकते हो, मतलब, वाँ free है, आपको 20 km वाला option लेना, उसमें यह नहीं द आप से available लोगा, तो वो भी option आपको मिल जाएगा, लेकिन उसमें एक lake ship होना जरूरी है, तो यहाँ दो 100 km वाला भी ले सकते हो, 20 km वाला भी ले सकते हो, नो next, okay, validity period shall be counted from time at which evable has been generated, यहने, after completion of information in part B by transporter, okay, तो यहाँ पर यह concept क्या कहता है, evable has been generated, यह concept क्या कहता है, यह concept यहाँ पर यह कहता है, कि जैसा, Friday को, जहने सुनना, Friday को मैंने part A का information complete कर दिया, और part A का information complete करके, मैंने जो है, goods, okay, goods, transporter को दे दिया, transporter का, मैंने part A का information complete कर दिया है, अब तू part B का complete करके transport कर दिया, तो मैंने transporter को assign कर दिया for part B, transporter ने, जो यहाँ पर part B की information complete की, transporter ने वो part B की information, यहाँ पर, वो complete की Monday को, कब complete किया वेटा, Monday को उसने complete किया, तो मेरा जो validity period है, क्या वो Friday से count होगा, नहीं, वो मेरा validity period Friday से count नही होगा मेरा वैलिटी पिरेड जिस दिर पार्ट भी की information complete हो जाएगी especially by road okay तब से count किया जाएगा okay now यह first day shall be expired on midnight of succeeding day okay midnight of succeeding day और eva bill may be extended within eight hours time period of expiry okay यह midnight वाला example मैंने नीचे लिया है okay आप यहाँ नीचे जोड सकते हो और यह मैं आपको समझाता हूँ okay और आप extension के लिए अपलाय कर सकते हो very important point आप extension के लिए अपलाय कर सकते हो और within eight hours आप extension के लिए अपलाय कर सकते हो ठीक है चलिए अब यह वाला जो नीचे वाला concept है यह अच्छे से समझो और यह क्या कहता है यह कहता है कि जैसे 14 अपरिल आपको एवे बिल की वालिटी जो one day की है वो पुरा 24 गंटा मिलना चीए और यह midnight to midnight चलता है दो वट कैच करो आपको पुरा 24 hours मिलना चीए और यह midnight to midnight count किया जाता है यह midnight to midnight count किया जाता है समझ लो 14 अपरिल सुबद 10 बजे आपने एवे बिल जनरेट किया EWB, EWB मतलब एवे बिल जनरेट किया तो अब क्या होगा आप क्या आप सोच रहे होगे कि यहाँ पर सर एक दिन कैसे calculate होगा तो 14 अपरिल 10 अम से 15 अपरिल 10 अम तक नहीं ऐसा नहीं calculate होता है वो midnight 12 से midnight 12 calculate होता है तो यह portal पी arrangement है midnight to midnight calculate होता है तो फिर सर अब देखो midnight to calculate होता है तो अब ऐसे case में 14 अम से लेके रात को 12 बजे 14 15 के रात को 12 बजे यह पूरे 24 गंटे नहीं होता है और क्यों 24 गंटे नहीं हो रहा है जैसे यहाँ पे अगर आप देखोते हैं 14 अबर सी होता है अगर हम midnight ले 14 15 की midnight ले रात को 12 बजे तो यह जो complete होते है, यह आपके 14 hours ही complete होते है, तो ऐसे case में यह एक दिन complete हुआ नहीं, और calculation आपका midnight to midnight होता है, तो ऐसे case में आपको यहाँ first day जो गिना जाएगा, वो first day, succeeding day का, I repeat, succeeding day की midnight हो जाएगी, क्योंकि पहले दिन की midnight में आपके 24 hours नहीं हुए, तो आपका जो पहला द आपको कितने hours मिल गए, पता है क्या, आपको यहाँ पे hours मिल गए, 24 प्लस यहाँ पे 14, यहाँ पे 38 hours आपको मिल गए, आपका पहला दिन 38 hours का होगा, यहाँ इन शॉर्ट, आपका पहला दिन 24 hours से जादा होगा, क्योंकि पहली जो 14, 15 की midnight होई, तब तक 24 hours नहीं हुए थे, इसलिए फिर, वो second midnight तक shift हो जाएगा, और second midnight तक आपका अब एक दिन जो है, इवे बिल का जो पहला दिन है, वो आपका 38 hours का हो जाएगा, आप सुबह 10 बजे करो, सुबह 6 बजे करो, यह फिर 14 को, शाम को 5 बजे करो, कभी भी करो, आपका जो पहला दिन माना जाएगा, वो 12 a.m. to 12 a.m. भी माना जाएगा, क्योंकि calculation midnight to midnight होता है, तो फिर आगे 24 hours जो है, वो पूरे लिए जाएगे, I hope you understood, यह concept समझा क्या, अगर यह concept समझा होगा, तो 6 number टाइप कीजिएगा, ओके, वालिटी आप इवे बिल, 6 number टाइप कीजिएगा, तो यहाँ पे, okay, multi model shipment, अगर नहीं समझाओगा, तो ज्यादा deep में जाने की जरुवत नहीं है, बस इतना समझाओगा, अगर one leg shift में होगा, तो वो situation में, आप 200 km वाले option में भी इवे बिल जनरेट कर सकते हो, यह, sorry, 20 km option में भी आप इवे बिल जनरेट कर सकते हो, okay, वो बहुत से लोग 20 km वाला option लेते है वहाँ पे आपका cargo का dimensions नहीं देखे जाते है, cargo के dimensions नहीं देखे जाते है, now next, non requirement of evable, okay, non requirement of evable जो है, तो यहाँ पे कहाँ का evable की जरुवत नहीं है, important, exam में इसके ओपर question पूछा जा सकता है, okay, तो कुछ important, okay, मैंने list यहाँ ली है, बाकी की list आप notes से पढ़ सकते हो, जो notes ह हमने दी है evable की उसमें, पर जो exam में फूछ सकते हैं, उसके list मैंने यहाँ पे लिए, okay, जैसे transportation of non taxable goods, okay, non taxable goods मतलब क्या, okay, जैसे, okay, आप goods transport कर रहो, जिसके ओपर लेवी नहीं है, example लिख दो, okay, petroleum product, alcohol, okay, petroleum product, alcohol होगे, तो उसके evable बनाने की जरुवत नहीं है, उसके बाद jewelry और precious stone का समझ लो, evable बना लिया, information मैंने portal पे दे दी, सुनो, evable बना लिया और information मैंने portal पे दे दी, okay, तो यह तो leak हो जाएगी information की कौन से vehicle से jewelry जा रही है, precious stone जा रहा है, अगर गलती से भी department से यह leak, information leak होगी, यहाँ पे गुंडों के पास, तो ऐसे case में आपका the truck लूट जाएगा, इसलिए jewelry और precious stone या currency होगा, तो इसको evable नहीं लगेगे, postal होगा, baggage होगा, तो evable नहीं लगेगे, personal effect, यानि household effect, personal effect यानि क्या, आप घर shift कर रहे हो, घर के लिए आपने truck वाले को बुलाए, आपका personal effect है, truck वाले को बुलाए, घर का सावान लेके जा रहे हो, तो उ के उसका भी evable, even though container की value पचास हजार के उपर है, पर उसका evable बनाने की जरुवत नहीं है, उसके बाद में next, very important, transported by non-motorized vehicle, okay, non-motorized vehicle मतलब, आप transport कर रहे हो, बुलक कार्ट का, animal के थरू, okay, तो वाँ, even though value पचास हजार से जादा है, पर evable बनाने की जरुवत नहीं है, non-mot एक्जांपल लिख दो, बुलक कार्ट, animals के थरू, ट्रांसपोर्ट हो रहे है, उसके बाद में moment of goods, defense के होगे, obvious है, बिटा, defense के goods ट्रांसपोर्ट हो रहे है, और उसकी evable, बड़ी sensitive information होती है, और वो जो है, हम यहाँ पे leak नहीं कर सकते, इसलिए उसका evable नहीं मलेगा, okay, supply under schedule 3, schedule 3 का कोई supply होगा, जिसमें goods ट्रांसपोर्ट किया जा रहा है, okay, तो उसका evable नहीं बनेगा, क्योंकि वो supply ही नहीं है, supply under custom supervision, custom supervision में होगा, तो उसका evable नहीं बनेगा, okay, there are more cases where non requirement of evable, जैसे आप लिख सकते हो, exam goods, exam goods तो मैंने पढ़ा दिया है, okay, तो उसके लिए हम notes क पर मेंने चार्ट में ले लिए कि कहां कहा evable नहीं लगेगा, okay, तो चलिए, अगर ये समझाओगा, तो 7 टाइप कीजिएगा, okay, यहाँ पर, तो समझाई होगा, आप टाइप करते जाओ, बस, now, उसके बाद में documents to be carried out by, okay, PIC, PIC का मतलब तो person in charge, person in charge, यहाँ पर PIC, और PIC का मतलब person in charge, okay, यह क्या है, तो the person in charge of the convince shall carry the invoice और bill of supply, delivery चाला है, और bill of entry, अब जो मैं पिच्चर यूज कर रहा हूँ, यह पिच्चर मैंने C.A. Inter के book में दिया था, पर यह पिच्चर हमारे discussion के लिए काम आ जाएगा, okay, यह जो था, यह पिच्चर जो है, यहाँ पर, उनको थोड़ा चार्ड अलगे, पर उनको एक pictorial presentation के साथ है, अब आप final के हो, okay, तो आपको imagination आता है, और आपने office में काम किया है, चलो, जैसे e-way bill जो है, ट्रक का बन रहा है, या airway का, या train का, हम ट्रक का लेते है, person in charge मतलब driver, okay, यह जो driver truck का है, इसको, अपने साथ कौन-कौन से documents रखने पढ़ेंगे, जब यह goods transport करेगा, तो transport करते वक, इसको पास, okay, e-way bill जो उसने generate किया, वो, उसका print out, यह physical copy उसका रखना पढ़ेगा, या फिर, okay, वो mobile में भी e-way bill का PDF रख सकता है, electronic form में भी रख सकता है, साथ-साथ में government, अब इस पे दिरे-दिरे focus कर रही है, कि आप अपने truck में RF device लगा, यह RF device जो है, जो भी आपके toll होगे, वो toll पे यह RF device का data capture हो जाएगा, और यह data continuous government के पास जाएगा, और कि कि आपका vehicle कहाँ पर है, तो आपको RF device जो है, वो RF device भी आपको use करने पढ़ेंगे, तो यहाँ पे bill of supply या delivery चालान, okay, invoice supply होगा, तो bill of supply, in case of, यहाँ पे composition scheme अगर होगा, तो delivery चालान, अगर वो moment of goods है, without supply है, और imported goods होगा, तो bill of entry, यह document उसके साथ होना जरूरी है, उसके बाद में, next, copy of eva bill, जो physical form में भी रखो, या फिर electronic form में रखो, याने आप PDF अपने mobile में भी रख सकते ह जो transporter है, या RFI device, okay, map to RFI device, embedded on the convince, convince को RFI device लगाना पड़ेगा, और उसके साथ उसकी map चाहिए, eva bill का, okay, तो वो भी चलेगा, लेकिन, the moment of goods by rail और air होगा, तो वो case में RFI, RF device नहीं होता है, RF device स्रीफ, okay, RF device, यह जो RF device है, okay, यह RF device का exception है कि rail और air case में, RF device नहीं होगा, वो स्र document person in charge को अपने साथ रखने हो, now inspection of eva bill, okay, अगर अब क्या होगा, अगर officer ने रोक लिया, truck को, in between रोक लिया, तो inspection में क्या होगा, okay, inspection में देखा भीटा, commissioner के क्या rights है, और person, okay, जिसके goods पकड़े गए, रास्तों में, उसके क्या rights है, इस दोनों को अच्छे से समझ लो, okay, commissioner के authorized officer, उनका authorized officer जो भी होगा, okay, right to intercept any convince to verify the eva bill, कोई भी convince को वो रोक सकते है, to verify the eva bill, right to install radio frequency identification device reader, okay, यहाँ पर, यह arrow, उपर चाहिए, okay, right to install radio frequency identification device reader, मतलब आपके अगर convince में, RF device होगा, तो वो एक reader उसको attach करेंगे, और वो reader से पुरा data capture कर लेंगे, और third, right to physical verification of convince, और necessary function devicekit, आपके convince का वो physical verification भी कर सकते हैं, जैसे eva bill, eva bill बताओ, eva bill बताओ, advice बताओ, advice के बाद truck, चलो truck चलो, container open करो, हमें देखना है आपके truck में क्या क्या है, तो physical verification कर सकते है, अगर उनका physical verification होता है, तो आगे देख रहे देखो, और physical verification होता है, तो से तो फिर officer को अपन यहने उससे connected यह है, officer को अपनी report submit करनी पड़ती है, report दो पार्ट में डिवाइड होती है, summary report and final report, सुनिए, report दो पार्ट में डिवाइड होती है, summary report and final report, यहाँ पे, summary report क्या होता है, तो summary report जो है, यहाँ पे, और final report, कि to be recorded online, in the form GST EWB03, okay, वो report किसमें जाएगी, EWB03 में जा दो, और part B में, उसी form में, part B में, तीन दीन के अंदर, टीन दीन के अंदर, detailed information दो, okay, कि उसने पूरा क्या-क्या चेक किया, convince में, तो report आपको दो इसमें देना पड़ेगा, 24 hours के अंदर, आपको summary देना पड़ेगा, और आपको जो है, यहाँ पे, सुनिए, आपको जो है, उसके एक final report देने पड़ेगी, तीन दीन के अंदर, जिसको further extension में लेगा, यहाँ पे, 3 days, okay, तो यह officer को report submit करनी पड़ेगी, now, जिसका truck रोका गया, जिसका truck रोका गया, उसके पास क्या rights है, इस vehicle detained for more than 30 minutes, अगर आपका vehicle 30 minutes से जादा रोका गया, तो transport में upload the information in EWB04, on common portal, email portal पे जा, okay, और 30 minutes के अंदर अंदर, अगर हमारा vehicle रोका है, तो EWB04 में information दे दे कि भई, okay, यह truck यहाँ यह place पे रोका गया है, okay, इससे क्या होगा, यह क्यों लाएगी provision आपको बताता हो, कि एक तरका आप complaint दे रहे हो, EWB04 में, 30 minutes में, कि मेरा truck रोका गया है, detain किया गय है, okay, तो अब अगर आपने यह information दे दी, कि मेरा convince रोका गया है, तो officer accountable हो जाता है, कि अब उसको अपनी summary report और final report देनी पड़ेगी, इससे क्या होगा, कि कोई भी officer आपको unnecessary परेशान नहीं करेगा, क्योंकि उसने 30 minutes से जादा रोका, कि उसकी भी accountability आ जाती है, उसको भी summary report औ आपके लिए यह फाइदे मंतब, अब एक बहुत important फाइदा बताता हो, अगर आपका evable एक बार verify हो गया, पुरे journey में, सुनना मेरी बात, आपका evable एक बार verify हो गया, पुरे journey में, तो इसके बाद, आपको अब कोई नहीं रोक सकता, आपको कोई नहीं रोक सकता, जब तक serious उनके पास doubt नहीं है कि इसमें कोई fraudulent goods होगा एक बार अगर verify हो गया तो पूरे रास्तों में आपको यह नहीं रोख सकता इसलिए बटा कोई भी convince को रोकना हो तो सोच समझ के commissioner हो या उसके authorized officer को रोकना पड़ेगा क्योंकि एक बार inspection हो गया तो वो e-way bill पे inspection उसकी report आजाती है report आने के बाद बार-बार क्यों check कर रहे हो भाई businessman को क्यों परिशान कर रहे हो बार-बार समझ रहे हो आप तो उसकी report आजाती है इसलिए बाद में आपको कोई check नहीं कर सकता I hope आपको यह concept समझ में आया होगा तो यह आपने देखा आपके पास care rights है यह समझा होगा तो बेटा यहाँ पे बताईए समझा है नहीं समझा हो जो भी next number होगा वो type कीजिए तो यहाँ पे यह देखा आपने e-way bill यहाँ पे person in charge को कौन से document देना पड़ेगा officer के care rights है person के care rights है non-compliance of e-way bill अब देखो यह concept अगर आपने e-way bill नहीं बना है तो क्या होगा तो okay section 122 में आपके ओपर penalty लगाई जाएगी और penalty कितनी तो 10,000 और amount of tax evaded whichever is higher 10,000 और amount of tax evaded whichever is higher okay whichever is higher और second यहाँ पे penalty तो लगाई जाएगी and आपका section 129 में okay goods आपका convince और goods जोनों भी confiscate कर लेंगे त्रुक भी confiscate हो जाएगा और goods भी confiscate हो जाएगा एक सवाल यह पूरे discussion में आपके दिमाग में आ सकता है sir यह बताईए okay यहाँ पे okay आपने अभी बताईए कि एक बार अगर inspection हो जाए तो बाद में नहीं हो सकता है मैंने का बाद में आपके तब ही हो सकता है पहला acceptance or rejection और दूसरा cancellation acceptance or rejection क्या है okay और cancellation दूनों अलग है acceptance or rejection और cancellation अलग है acceptance or rejection मतलब क्या let's take example okay evay bill बनाया गया okay अब मैं आपको इसका एक example देता हो और वो यह कि मेरे को परसो यह SMS आया और SMS यह आया कि आपके नाम का evay bill बना हुआ है अब मैं डर गया मेरे नाम का evay bill बना हुआ है okay मैंने immediate accountant को phone किया कि एक SMS आया है और evay bill बना है अपने company के नाम का तो कौन सा goods ख़ईदा हमने क्योंकि मैं क्यों डरा है आपको बता दा हूँ क्योंकि अगर मेरे नाम का evay bill बना मतलब अब मेरे वो stock में goods दिखना चाहिए उसके बाद में मेरे यहाँ पे GSTR 3B में वो goods के declaration चाहिए okay मेरे नाम का GSTR 1 बना होगा मेरे 2B में आना चाहिए क्योंकि अब सारी चीज़े connect होगी सारी चीज़े connect होगी तो अब मुझे वो stock में prove करना पड़ेगा कि हाँ मेरे को goods आया है वो मुझे prove करना पड़ेगा कि मेरे को goods आया हुआ है इस समझ रहे हो क्या उसके बाद में मेरे 2B में reflect होगा अगर वो goods मेरे stock में नहीं दिखा तो officer non accounting of goods में उसको fraud treat कर देगा उसका GST मांग लेगा तो मैंने का किस का आया मेरा accountant ने का कि पता नहीं है पता नहीं किस का आया फिर मैंने जल्दी जल्दी डून क्योंकि हमारे पास 72 hours है कि इस E-way bill को accept करे या इस E-way bill को reject करे 72 hours है तो यहाँ पे वो accountant ने image rate देखा कि किस का आया फिर बात में पता चला कि हमने pen drive खरीदे थे एक box में pen drive आ रहा है और pen drive का bill था कुछ यहाँ पे 8 lakhs रुपीज तो वो 8 lakhs के pen drive खरीदे उसका E-way bill था तो इससे आप क्या समझे इससे आप समझे कि by recipient एप रजिस्टर या supplier अगर आपका E-way bill supplier ने बनाओगा तो recipient accept या reject कर सकता है यहाँ पे E-way bill recipient ने बनाओगा तो supplier accept और reject कर सकता है in simple word यह option है कि अगर supplier recipient दोनों के पास यह option है कि अगर E-way bill बनता है तो वो accept कर सकते या reject कर सकते है अगर उनको reject करना है तो time is 72 hours या before delivery of goods which is earlier मतलब goods मिलने के पहले या 72 hours goods मिलने के पहले या 72 hours whichever is earlier वो आपको rejection डालना पड़ेगा अगर आपने rejection नहीं डाला तो वो deemed to be accepted माना जाएगा मतलब वो acceptance और rejection कैसा है 22 गंटे या goods की delivery मिलने के पहले आप reject कर दो अगर आपने rejection नहीं डाला इसका मतलब आपको accepted है और accepted है तो वो case में यहां पे वो acceptance मान लिया जाएगा cancellation of evable अब जिसने भी evable बनाया होगा register person maybe supplier or recipient who causing the moment of goods जिसने भी evable बनाया होगा सुनो मेरी बाद वो क्या evable बनाने के बाद अपना evable cancel कर सकता है उसको cancel क्यों करना पड़ता है उसको evable cancel क्यों करना पड़ता है क्योंकि ऐसा हौआ इसा हौआ ओके goods का transportation cancel होगा evable बना लिया था बाद में पता जलना नहीं अभी transport नहीं करना है ओके वो 3 दिन बाद देना है चार दिन बाद देना है तो मुझे मेरा e-way bill cancel करना है या फिर मैंने e-way bill बना लिया प्रड़क A का और गलती से प्रड़क B लोड़ो गया A का और प्रड़क B लोड़ो गया यह तो बहुत खतरनाक है कि आपका दुसरा एक बूर्स लोड़ो गया मुझे e-way bill बना लिया fan का और लोड़ो गया A C और के bill अटेच हो गया A C का अगर यह इसको यहाँ पे इन रास्तों में रोक लिया जाए और कोई officer यहाँ पे inspection कर ले तो उसको e-way bill में दिखेंगे fan और invoice और truck में दिखेंगे A C तो वो इतनी बड़ी गरबड हो जाएगी कि वो पूरा confiscate कर लेगा goods और convince को और penalty टोक देगा तो ऐसे case में मुझे गलतिया पता चली तो क्या मैं बाद में अपना e-way bill cancel कर सकता हो तो yes बेटा वो कहते cancellation और के आप e-way bill within 24 hours 24 hours में आप cancel कर सकते हो और अपना goods को वापस बुला सकते हो लेकिन अगर आपका e-way bill cancel होने के पहले ट्रांजिट में verify हो गया officer ने verify कर लिया तो फिर आप cancel नहीं कर सकते हो कैसे कर हो गया officer ने verify कर लिया और officer ने देख लिया इसमें तो इसी है यार और यह तो fan दिका रहा है अब वो action नहीं जा रहा है तो आप cancel नहीं कर सकते हैं यह समझा कि acceptance और rejection yes or no, यह बताईए तो इस तरह से अपने e-way bill की सारी general provisions इसमें देख लिया अब देखिए यहाँ पे कुछ special discussion transshipment of goods transshipment of goods के लिए मैं थोड़ा यह diagram यूज करूगा यहाँ पे transshipment of goods समझ लो मुझे जो goods पोचाना है यहां से Poonay से Delhi पोचाना है औक लेकिन मेरा truck जो है यहां पर Poonay से जा रहा है सुना okay मेरा truck जो है Poonay से जा रहा है ऑक राजस्तान और राजस्तान से जार है Delhi ऑक अब यहाच रग निकला वह ट्रुक जो है changing of convenience तो ऐसे situation में जहां तक देखा जाए तो अब अगर मेरा convenience change हो गया एक truck से दुसरे truck में लोड हो गया तो क्या मुझे नया e-way bill बनाना पड़ेगा नहीं बेटा नया e-way bill बनाने की जरुवत नहीं है ट्रांशिप्मेंट के case में जो आपने original e-way bill बनाया उसका से part B की information change की जाती है by transporter यानि transporter जो है उसके part B की information change कर देगा और वोई convince ओके आपका पहला बनाय हुआ e-way bill वोई continue रहेगा तो ऐसे case में ओके देख वो क्या कहते है यहाँ पे transshipment और transshipment में वो कहते है consigner or recipient who has furnished the part A or transporter can assign the e-way bill to another registered sorry बेटा, just a minute okay can assign to another registered transporter मतलब जो जहां से shifting होने वाली है उसको assign कर देगा e-way bill to update part B see part B underline part B उसमें update किया जाएगा of e-way bill for further movement of goods okay only one e-way bill is required क्या change होगा बेटा? यहाँ फिसरी part B change किया जाएगा okay bill to ship to transportation बहुसी बार क्या होता है? bill to ship to होता है यानि billing आपको और ship to किसी और को तो क्या e-way bill में उसकी provision होती है? yes, उसकी provision होती है bill to ship to अगर यह बहुत important है क्योंकि आपका billing किसी और के नाम पे दिखेगा invoice किसी और के नाम पे दिखेगा और ship to कोई other address दिखेगा तो अगर आपका bill to ship to option होगा तो e-way bill में वो specially click करो आपको एक ही e-way bill बनाना पड़ेगा पर उसमें एक option आता है bill to ship to उसको click करो तो वहाँ पुरी information दो e-way bill में कि किसको bill to है और किसको ship to है उसके बाद में invoice reference number okay reduce the burden of carrying physical copy of invoice okay अब यहाँ पे क्या हमें physical copy invoice की ले जाने जरूरी है नहीं physical copy ले जाने की जरूरत नहीं है अगर आपने e-way bill बनाया होगा तो उसका IRN invoice reference number यह भी generate कर सकते हो और वो स्रीफ IRN जो है वो भी आप साथ में अपने पास रखते हो तो more than enough invoice reference number आपको इसकी physical copy ले जाने की जरूरत नहीं है और अभी तो e-way bill अगर आपका e-way बन रहा है तो आपकी e-way bill में auto populate हो जाता है वो invoice number auto populate हो जाता है और कि आपको यहाँ पे ले जाने की जरूरत नहीं है ना ओके यह concept समझ लो multiple consignment ओके multiple consignment concept क्या है ओके पहले मैं rate करता हो फिर इसको आपको समझाने की कुशिश करता हो transporter will generate e-way bill in following cases if consigner and consignee has not generated e-way bill and value of goods carrying in a conveyance is more than 50,000 generation of e-way bill in form EWB01 और वो transporter को generate करना परता है भाई मतलब क्या अगर supplier unregistered है recipient unregistered है और उसके conveyance में जो goods जा रहा है उसकी value 50,000 से ज़्यादा है यानि transporter के conveyance में goods जा रहा है उसकी value 50,000 से ज़्यादा है e-way bill तो लगेगा अब e-way bill कौन generate करेगा ना supplier ना recipient दोनों भी unregistered है या दोनों ने generate नहीं किया है तो ऐसे situation में ज्यावे सुनो ऐसे situation में उस consignment का e-way bill जिसकी value 50,000 से ज़्यादा है वो transporter को generate करना पड़ेगा in e-wb01 transporter को generate करना पड़ेगा यानि कभी-कभी e-way bill की liability transporter पे भी आती है एक और concept है consolidated e-way bill in e-wb02 समझ लो आपके consolidated e-way bill क्या होता है और ये जो consolidated e-way bill है और ये only for road होता है सर ये consolidated e-way bill क्या होता है consolidated e-way bill होता है कि मेरे convince में 10 लोगों के goods जा रहे है मेरे convince में 10 लोगों के goods जा रहे है तो ऐसे case में Mr. A जो goods बेज रहा है Mr. B जो goods बेज रहा है सबने अपने इवेबिल बनाए है सबने अपने इवेबिल बनाए है तो अब मेरे ट्रक में 10 लोगों के गूट जा रहे है मतलब 10 इवेबिल बने है इन EWB01 इन EWB01 10 इवेबिल बनाए तो इन सब का 1 EWB02 भी बनाना पड़ता है जिसको consolidate कहते है यह transporter बनाता है कि transporter EWB02 और उसमें कौन से कौन से लोगों के गूट जा रहे है उनका EWB01 नमबर सब का देता है और अगर किसी ने EWB01 नहीं बनाया था बनाया होगा तो उसकी भी details देता है क्योंकि वाल्यू 50,000 के नीचे होगी और उसका एक manifest बनता है उसका एक manifest बनता है वो manifest वो पूरे conveyance का document है ऐसे ही EWB01 जो है वो तो अलग-अलग लोगों ने बनाया हुआ है लेकिन वो conveyance का एक document जो बनता है consolidated वो है EWB02 और वो transporter को बनाना पड़ेगा specially by route इससे convenience ही क्या हो जाएगी अगर मेरा conveyance रोका गया तो मैं EWB02 जैसे उसको बता दिया उसने EWB02 देखा और उसमें उसको सारे कौनसे कौन से supplier के goods है या कौनसे कौन से लोगों के goods है सारे EWB01 की details मिल जाएगी यह समझा क्या बेटा आपको अगर यह समझाओगा तो M type कीजिएगा यहाँ पे और उसके बाद में यहाँ पे कुछ important clarification यहाँ दिये है last वाला जो मैं यहाँ लेना चाहोगा restriction of furnishing information in part A of EWB01 इसको star करना अब last वाला part display नहीं हो रहा है हाँ इसको important star करना आपका EWB01 freeze कर दिया जाएगा यह चार situations में कौन कौनसी चार situation in respect of any outward movement underline the word any outward movement of goods of register person okay seize कर दिया जाएगा अगर आप composition dealer होगे और underline दो consecutive tax period के आपने return नहीं दिये दो consecutive tax period के आपने return नहीं दिये तो आपका return as well as वहाँ add कर देना return and CMP08 and CMP08 अगर आपने दो consecutive tax period के CMP08 नहीं दिया होगा जो quarterly देना पड़ता है या दो साल के return नहीं दिया होगे तो उस बंदे का evable ही freeze कर देंगे और evable freeze हो गया तो अब गढ़बढ क्या होगी goods transport नहीं कर सकता क्योंकि बिना evable का goods transport किया कि पकड़े जाएगा पकड़े जाएगा goods transport नहीं करेगा तो business ही बंद हो जाएगा तो ये exam में कभी-कभी आता है कि evable कभी कभ freeze हो जाता है क्या restriction है दूसरा other person has not furnished the return return मतलब GSTR 3B for a consecutive period of two tax period आप monthly return में होगे तो दो month के return नहीं दिये और आप quarterly में होगे QRMP scheme में होगे तो दो quarter के आपने GSTR 3B नहीं दिये तो आपका evable freeze कर दिया जाएगा other person has not furnished the statement of outdoor supply for two months or quarter statement मतलब GSTR 1 मालिक दो GSTR 1 अगर आपने दो tax period के GSTR 1 नहीं दिये तो भी evable freeze हो जाएगा और being a person whose registration is suspended जिसका registration suspend किया गया वो उसका evable freeze कर दिया जाएगा तो आपका evable कब कब freeze किया जाएगा अगर आप composition dealer हो तो आपने CMP08 या GSTR 4 दो tax period के नहीं दिये आपने दो GSTR 3 भी नहीं दिये दो GSTR 1 नहीं दिये तो आपका evable या आपका registration suspend हो गया तो evable आपका suspend कर दिया जाएगा इस तरह से पूरा concept evable का मैंने chart में लिया है ठीक है I hope आपको समझा होगा चलिए चलिए दोस्तों तो यहाँ पे अब हम यहाँ पे chart जो discuss करेंगे वो discuss करेंगे accounts and record are you ready चलिए आजाते है accounts and records में accounts and records वैसे कोई इतना GST में यह compliance जो है इतने कोई ज़्यादा complicated नहीं है simple accounts and records की उन्होंने provision रखी है और section 35-36 में कुछ requirements रखी है कि जब भी officer check करने आएगा आपके accounts record तो at least इस type के accounts and records आपको maintain करना जरूरी है मैंने पूरा चार्ट दो पार्ट में डिवाइड किया एक अगर आप registered person होगे supplier होगे, recipient होगे, जो भी आपकी liability होती है, registered person होगे तो आपको records कैसे maintain करने है और specially section 35-2 read with rule 58 और के warehouse की पर जो होते है या transporter होते है उनको ये scope में लाया गया है और उनको भी accounts on record maintain करने की provisions दी गई है और section 35-2 में read with rule 58 और के उनको भी कुछ requirements दी है कि उन्होंने किस type की records maintain करने चाहिए और आपने as per GST law ये सारे records maintain करने चाहिए सबसे पहले तो हम खतम करते है register person में और फिर आएंगे warehouse keeper के लिए क्या record की compliance करने है transporter के लिए क्या records के compliance करने है register person होगा तो मैं इसको दो पार्ट में divide करता हूँ और कि यहाँ पे general और special cases यह तोड़ा arrow उदर चले गया general और special cases general अब यह दोनों क्या डेट है generally उनको क्या records maintain करने पड़ते general का मतलब यह सारे register person को maintain करने पड़ेंगे लेकिन कुछ special cases है वहाँ पे example की तोर पे अगर agent आप agent होगे तो कौन से additional record maintain करने है आप अगर manufacturer होगे आप अगर यहाँ पे supplier of services होगे या आप जो है works contractor होगे या next CNF agent होगे तो यह case में आपको क्या special records maintain करने है तो generally कौन कौन से records आपको maintain करने पड़ते है section 35 1 कहता है books of account कुछ उसकी requirement है पहला books of account to be kept and maintained at principal place of business and additional place of business आपको जो books of account पहली उनकी requirement है कि इंडिया के सारे registered person समझ लो कि आपको जो books of account maintain करना है आपका जो principal place of business है वहाँ तो maintain करना ही है और आपके registration में आपने जो additional place of business बताईए वहाँ पे भी उस respective additional place of business के records आपके होने चाहिए इसके अलावा आपके records और कही पे भी नहीं होने चाहिए अगर इसके अलावा हमें records आपके घर पे दिग गए या इधर उधर दिग गए तो हम कुछ गर्वर मानेंगे और शायद हो सकता है कि आपके उपर action लगे तो या फिर आप जब भी हमारी scrutiny हो तो आप यह नहीं कह सकते अरे सर रेकॉर्ड तो घर पे रखे हुए है लेकिया तो घर से नहीं आपके record compulsory principal place of business या additional place of business पर ही होने चाहिए जो आपने register करवाई है books found at unregistered premises अगर हमें आपके books कोई unregistered premises पर दिखे तो deemed to belong to register person हाँ अब यह देखो यह बहुत dangerous situation है यह कहते है कि अगर कहीं पर हमें और दुसरे place पर records दिखे तो हम आपके ही वह मान लेंगे बहुत सी बार diary मिल जाती है cheat मिल जाता है कुछ आपने black में sale किया होगा तो वह मिल जाता है अगर हमको ऐसे कुछ records मिले तो वह हम आपके ही मान लेंगे और उसके base पर आपके action हमारा officer आपके against में action ले सकता है चलिए तो यह तो था principal place of business या additional place of business उसके बाद में जुसरा अगर हम देखे तो accounts and records okay section 35 one कहता है कि आपको किस type के accounts और किस type के records और document maintain करने है okay चलिए तो अब आपको जो भी respective आपको लाग होगा okay वो आपको maintain करना है जैसे accounts में production of goods का accounts आपको properly maintain करना पढ़ेगा okay अगर आप specially manufacture होगे अगर trader होगे तो production of goods का तो सवाली नहीं है लेकिन manufacture होगे या manufacturing activity आप trading के साथ करते होगे तो आपको production के accounts प्रॉपर रखने पढ़ेगे दूसरा invert and outwards supply of goods or services G&S मतलब goods or services याने आपको सारे कितने goods invert हुए services कितने invert हुई outward कितने हैं इसके भी proper accounting आपको करनी पढ़ेगी उसके बाद में stock of goods and output tax payable आपके stock, opening stock आपने purchases, less issued for production या sale और closing stock इसके proper accounting आपको करनी पढ़ेगी और output tax payable और paid उसके भी आपको detail accounting करनी पढ़ेगी बिटा थेरिये learn करना पढ़ेगा मैं तो सिर्फ समझा सकता हूँ दूसरा, most important point या star करो most important point क्या तो most important point यह है कि यह दो चीजे not required for composition scheme अगर आप composition scheme में हो तो even though आप registered person हो पर यह आपने stock का records नहीं maintain किया तो भी चलेगा output tax payable का record नहीं maintain किया तो भी चलेगा लेकिन, okay, यह सिर्फ benefit composition scheme को है यह question exam में पुछा गया था for two marks okay, कौन से ऐसे record है जो composition dealer को maintain नहीं करने पड़ते है तो इसमें दो चीज़ आएगी okay, इसमें दो चीज़ आएगी एक आपका stock of goods और दूसरा output tax payable और paid तो वो situation में यह दो चीज़े composition scheme के अंदर में नहीं आएगी same ITC available okay, दिखो, यह list दी है जो जो आपको applicable है वो आपको follow करना है अगर आप ITC ले रहोगे जैसे composition scheme में तो ITC लेता ही नहीं पर जहाँ पर भी ले रहो तो जितना भी ITC आप available करोगे उसके records आपको maintain करने पड़ेंगे and other particulars okay, अगर कोई prescribed records है तो आपको maintain करना है next, वो कहते है goods are kept at other declared location अगर आपने goods okay, ऐसे location पे रख दिया जो आपका registered warehouse नहीं है additional place आपने declare नहीं किया क्योंकि देखो, आपको warehouse में रखना है आपको declare करना पड़ता है कि additional place of business है आपको depo पे रखना है under same registration तो आपको declare करना पड़ता है कि additional place of business है और अगर आपने okay, जैसे warehouse में जैसे एक example की तुर पे आप अपने factory से या अपने shop से warehouse shift कर सकते हो क्या without payment of GST yes, अगर वो single registration में है और वो अगर DDP नहीं है सुनो वो single registration में है और वो DDP नहीं है तो वो situation में okay, यहाँ पे rule 55 चालन rule 55 चालन में आप ऐसे warehouse में goods डाल सकते हो जो आपने declare किया है additional place of business लेकिन आपने अगर goods कोई ऐसे place पे रख दिया जो आपने additional place of business registration करते वग वो stock पे आपको credit देना पड़ेगा okay, ऐसे बहुत सी बार अभी GST में समझ में आ रहा है कि आपका stock जो ऐसे place पे मिल गया जो additional place of business नहीं है तो government फटाफ़ट उसका assessment करती है team supply man के GST का notice issue कर देती है साथ-साथ में उस पर interest penalty में लगाती है अब दो point कर समझ लो okay, आपके books of account ये record आपके books of account ये record okay, ऐसे place पे मिल गए ऐसे place पे मिल गए जो unregistered है okay, unregistered place है आपके घर पे मिल गए तो वो भी proceeding के लिए consider कर लिए जाएगे जैसे बहुत सी बार diary वगरे पुरारे लोग क्या करते थे जो भी कुछ black marketing में जिसके entry नहीं करना है, diary में लिखके रखना खाली place पे लिखके रखना अगर हमारी scrutine में, हमारे investigation में, हमें ऐसा पता चला कि आपने आपने घर पे या कोई place पे, okay, कुछ diary maintain किया है कुछ आपने cheat वगरे maintain किया है, तो वो भी okay, आपके मान लिए जाएंगे अगर आपकी unregister place है आपके मान लिए जाएंगे, आप अपनी responsibility से नहीं बस सकते, कि नहीं बाबा यह तो unregister में नहीं maintain किया आपके place पे मिला ना, आपके place पे मिला, तो ऐसे case में वो जो भी records मिले होंगे, unregister place पे, okay, वो प्रिमाइस इस पे वो आपके मान के, हम आगे proceeding में use कर सकते हैं, साथ-साथ में यह point क्या कहता है, यह records के बारे में नहीं कहता है यह कहता है, कि आपने अगर कोई goods okay, ऐसे place पे रख दिये जो registered नहीं है या जो आपने additional place ऩया आपको पूछते हैं या additional place of business आपको पूछते हैं और यह parole पे घ्रिटव पूछते हैं अब अपने additional place of business नहीं किया होगा और आपका वो place पे stock मिल गया तो government इमिजेट उसके व पर action लए सकती है, उसको supply treat कर सकती है और उसके उपर आपको tax दिना पड़ेगा interest और penalty भी लग सकती है उसके बाद में, next बेटा next ये तो हुआ, आपको accounts के step के maintain करने है, जो जो आपको आपके business को applicable है, तो इस type के accounts आपको maintain करने पड़ेंगे दूसरा, records and documents okay, तो under as per CGST rule जैसे goods and services imported or exported, इसके records आपको properly maintain करने है, okay तो पहला complete हुआ, tick करो, पहला complete हुआ, okay, goods, imported, exported okay, तो उसके record, supplies attracting payment of tax under RCM along with relevant document like invoices, चलायन, credit note, debit note, voucher, okay, अगर कोई tax आप RCM में pay कर रहे हो, तो उसके proper record maintain करो, okay साथ-साथ में, सारे invoices, debit note, credit note, vouchers इसके documents आपको maintain करने पड़ेंगे, उसके बाद में advances received, paid, adjusted, advance के भी, क्योंकि ठीक है, supply of goods के case में advance पे TOS नहीं आता है, पर supply of service के case में तो advance पे TOS आता है तो अगर advance के, आपको advances मिलते हैं, कितना receive हुआ, और कितना adjust हो गया, और कि required to keep particular name, complete address of the supplier, recipient and premises where goods are store इसके भी आपको records maintain करने पड़ेंगे, तो ये था बटा, कि किस type के accounts maintain करना है, किस type records है, documents maintain करना है, generally सारे register person को यहाँ पे maintain करना पड़ता है, ये तुआ generally आपको क्या करना पड़ेगा, as per section 35, 1, okay, अब कुछ हम देखते है, special cases government ने by rule, कुछ special cases cover किये, कि in addition to this general records and documents, उनको specially कुछ और, okay, यहाँ पे records ये documents maintain करने पड़ेंगे, तो चलिए देख लेते हैं, special cases में कौन सा, okay, यहाँ पे ख्याल रखना, जब भी मैं word P use करूगा, मतलब every principle, अब rule 56.11, rule 56.11 बात करता है, agent, agent को ऐसा round करो, agent, अगर आप अगर agent होगे, तो आपको in addition to आपके जो general records उपर दिये, वो तो आपको maintain करना पड़ेगा, पर in addition to, आपको कुछ additional records maintain करना पड़ेगा, कौन-कौन से, the particulars of authorization received from each principle, okay, to particulars of authorization received for each principle to receive or supply of goods or services, okay, अगर आप buying agent होगे, तो buying agent, और यहाँ पर buying agent में आपको principle के भियाप पर goods receive करना है, तो उसका special authorization आपका लगेगा, उस principle से authorization लगेगा, या आप selling agent होगे, और आपको supply करना है, goods or services, on the behalf of principles, उसका भी authorization लगेगा, अब मैं आपका ध्यान एक word पर लाना चाओगा, और वो है each principle, okay, हो सकता है कि आपने agency पांच companies के लिए हो, okay, पांच company के agency लिए हो, okay, या यह company की भी agency है, यह company की भी agency है, यह company की भी agency है, तो ऐसे case में, each principle का authorization लाना आपको जरूरी है, उसके बाद में next, descriptive value and quantity of goods or services received on the behalf of principle, कभी-कभी क्या होता है कि मैं अपना भी business करता हूँ, और मैं as a agency भी business करता हूँ, तो अगर आप as a agent business कर रहे हो, तो आपको पूरा description लिखना है description of value, quantity of goods or services received on the behalf of principle, अगर आप यहाँ पर आपने जो goods receive किया principle से, उसका पूरा detail जो आपने principle के भी आप पे supply किया उसका पूरा details, उसकी value and quantity, details of accounts furnished to principle, okay principle को कौन सा details आपको provide करना है, उसके पूरे accounts आपको maintain करने पड़ेंगे, tax paid on receipt or supply of goods on the behalf of principle, okay, हाँ goods, अगर आप buying agent हो अगर आप buying agent हो, तो वो case में principle के भी आप पे कितना tax दिया, आप selling agent हो, तो principle के भी आप पे कितना tax दिया, इसके भी records आपको properly maintain करने पड़ेंगे, तो अगर आप agent हो, तो ये in addition to general records, आपको ये सारे additional records maintain करने पड़ेंगे, I hope you understood, understood, अगर समझ गया होगा, तो A type कीजिएगा, agent का मारा हो गया, okay, उसके बाद में, records भी maintained by manufacturer, okay, in addition to this general record, ये तो सारे general records manufacturer को service provider, trader हो, okay, ये तो maintain करने ही पड़ेंगे, in addition to that, अगर आप manufacturer हो, तो monthly production account showing quantity of raw material or services used in the manufacturer, मैं एक word पे आपका द्हान लाना चाहूँगा, monthly production account आपको maintain करना है, और ये ही बहुत बड़ी गड़बर हो रही है, बहुत सारे मेरे ऐसे client है कि जो यहाँ पे, okay, monthly basis पे production account, especially small industry, जो manufacturing industry है, वो monthly basis पे account maintain नहीं करती है, और मैं यही कहता हूँ कि क्या कर रहे हो यार, rule 56-12 यह कहता है, कि monthly basis पे आपका production account, जिसमें clear कितना raw material है, कितनी services use होई, in the manufacturing आपको maintain करना है, तो बहुत से लोग quarterly basis पे maintain करते है, half yearly basis पे maintain करते है, मैं उनको डराता हूँ बहुत सी बार, मैं कहता हूँ कि खादी बाब scrutiny होगे ने तुमारी, तो लग जाएगी वाट तुमारी, तो ऐसे case में monthly basis पे करो यार, ने तो सामने वाला, तुम कितने भी genuinely maintain कर रहे होगे, पर सामने वाला rule 56-12 का action लेकर बोलेगा, कि तुम monthly basis पे नहीं maintain कर रहे हम तो action ले लेंगे तेरे against में, तो ख्याल रहे यहाँ पे monthly basis पे आपको production account maintain करना है, साथ-साथ में, अगर आप manufacturer होगे, तो quantitative details of goods manufacturer, waste और by product का भी आपको detail maintain करना है, waste और by product का भी detail maintain करना है, next, next यहाँ पे, supplier of service होगे, तो in addition to general account, okay, आप अगर service provide कर रहे हो, तो कुछ और चीज़े आपको maintain करना पढ़ेगा, क्या, quantitative details of goods use in the provision of service, अगर आप service provider हो, समझे लो, we smart academy, training coaching service दे रहा है, तो we smart academy को, यह तो general records हो, जो maintain कर रहा है, about, okay, यहाँ पे inward, outward of services, उसके बाद में ITC, other particular, यह जो records है, एकसेटरा, ठीक है, लेकिन service provider को specially, कि अगर goods purchase कर रहे है, तो कितना good service में use हो रहा है, इसके record उनको maintain करना पड़ेगा, details of input service, details of service supplies, यह सारे records, in addition to general records, उनको maintain करने पड़ेगा, अगर आप works contractor हो, very important, works contract मतलब क्या, works contract की definition clearly दिया है, section 2 में, works contract मतलब construction, erection, installation, renovation, repairs and etc, carried on on immowable property, आप immowable property पे carry out कर रहे हो, which involved a transfer of titling goods, जिसमें goods भी है, याद करो, आपने works contract की definition, supply topic में देखे होगी, अगर supply topic में देखे थे, अगर आप works contractor हो, come on, come on, come on, आप works contractor हो, तो वो case में, आपको कुछ additional चीजे मेंटेन करनी पड़ेगा, कौन सी, name and address of person on whose behalf, works contract is executed, okay, और यह each contract wise मेंटेन करना पड़ेगा, आपके पास, अगर 5 works contract चालो है, तो 5 works contract के अलग-अलग record मेंटेन करना पड़ेगा, जिसमें name and address, okay, आप the person on whose behalf work contract is executed, description, value and quantity of goods and service received for each works contract, आपके अगर 5 work contract है, तो सबके records अलग रख करो, okay, हर work contract के लिए कितना, कौन सा goods आई, कौन सी service आई, उसकी value कितनी है, उसका description, उसकी quantity कितनी है, आपको each works contract wise मेंटेन करना पड़ेगा, उसके बाद में description, value and quantity of goods and services utilized for each works contract, and details of payment received for each works contract, and name and address of the suppliers, okay, मैं अब आपको यह बात बता दू, यहाँ पे बहुत से बार construction sector में, okay, contractor से mistake हो जाती है, contractor जो है, आपको सच बता दू, तो contractor जो है, okay, goods लम सम में खरीद लेता है, समझे लो, उसके 4 works contract चालू है, और उसको cement खरीदना है, खरीद लिया cement, 4 works contract के लिए, okay, ठीक है, एक invoice में खरीद लिया होगा, लेकिन उसको by forget करना पड़ता है, okay, each works contract के लिए, description क्या है, value क्या, कितनी quantity goods खरीदा, service करीदा, okay, कितना utilize किया, ये सारा apportionment उसको करना पड़ेगा, as per rule 5614, ये compulsor है, okay, वो ऐसा लमसम नहीं बता सकता है, कि मेरे 4 works contract है, total इतना खरीदा, नहीं, each works contract wise, उसको ये classify करना पड़ेगा, okay, हर contract का payment कितना मिला, okay, क्यूं, क्यूंकि इसमें continuous supply of service है, continuous supply service में event based आपका, okay, continuous supply service में event based जो है, आपका tax लग सकता है, completion of event पे, okay, आपका, यहाँ पे TOS आ सकता है, invoice issue करना पड़ता है, तो ऐसे situation में, आपको each works contract wise, सारी details maintain करनी है, यह समझा क्या बेटा, अगर समझा होगा, तो WC type कीजिएगा, okay, उसके बाद में CNF agent, okay, CNF agent के लिए, rule 56.17 कहता है, कि अगर आप clearing and forwarding agents हो, अगर आप clearing and forwarding agents हो, तो वो situation में, दहां से सुनिएगा, अगर आप CNF agent हो, तो वो case में, आपको true and correct records of goods handled on the behalf of registered person, okay, कुछ नहीं, CNF agent को है, क्या है, वो यहाँ पे registered person से goods लेते हैं, उसको clearing करते हैं, और customer तक forwarding करते हैं, तो CNF agent होगे, तो आपको true and correct record maintain करने हैं, हर register person के कितने goods आपने उठा है, कितने forwarding किये, कितने आपने customer को दिये and produce the details as required by proper officer, और officer जब भी आपसे details माइगेगा, तो वो details आपको provide करनी पड़ेगी, तो यह आपने देखा यहाँ पे chart, तो यह जो आपने देखा चार्ट और यह chart आपने देखा regarding to कि registered person होगे, तो general records क्या है, special हर cases में आपको किस type के records maintain करने हैं, ठीक है, अब आते हैं, section 35-2, okay, 35-2 read with rule 48, warehouse owner और transporter पे इनोंने क्या liability डाली है, अगर आप, owner operator of good on warehouse हो, okay, समझ लो, आपका, मतलब आपसे warehousing service देते हो, good on है, etc, और यह देते हो, और आपने GST में registration लिया है, हाँ, आप ले सकते हो, कि आप अगर warehousing service दे रहे हो, good on service दे रहे हो, तो आप GST में registration ले रहे हो, आप registered हो, या आप unregistered हो, अब एक बात बता देता हो, आप registered हो, तो बहुत अच्छी बात है, अगर आप unregistered हो, और warehouse चला रहे हो, तो आपको GST में unique enrollment number लेना पड़ता है, very important, start करो, अगर warehouse की पर unregistered है, तो उसको एक special number जनरेट करना पड़ता है, जिसका नाम है, UEN, okay, UIN नहीं, UIN नहीं, वाला कह, unique identification number, यह है UEN, UEN, यह आपको generate करना पड़ता है, okay, क्योंकि आपका data government की पास होना जुरूरी है, specially जब आप GST, non-paid goods अपने warehouse में रखते हो, okay, उसके बाद में, अगर आप warehouse की पर हो, तो 35-2 क्या कहता है, 35-2 यह कहता है, shall maintain records of consigner, consignee, and other relevant details of the goods in such manner as prescribed, मतलब क्या, आपको consigner, consignee, और जो भी goods के record है, नीचे जो rule 58-4 में दिये है, okay, इसके हिसाब से आपको required maintain करने पड़ेंगे, कि भाई, कौन से consigner ने goods रखा, कौन से consignee का goods है, okay, और goods की सारी details, अभी मैं नीचे rule में पड़ाऊगा, इस rule के हिसाब से आपको goods की सारी details देनी पड़ेगी, rule 58-4 कहता है, अगर आप warehouse की पर हो, तो maintain books of account, with respect to the period for which particular goods remains in a warehouse, कितने period तक underline करो, कितने period तक आपका goods warehouse में है, उसको proper clarity से होना चाहिए, कि goods warehouse में रखा गया, कितने period तक है, और particulars leading to dispatch, movement, and receipt of disposal of such goods, औके, और जो warehouse की पर normally record रखता है, कितना dispatch हुआ, कितना move हुआ, कितना receipt हुआ, कितना dispose हुआ, इसका पूरा details warehouse, यहापे warehouse की पर, या go down की पर को रखना पड़ेगा, rule 58-5 कहता है, store the goods in such a manner, that they can be identified atom-wise, या order-wise, and shall facilitate the physical verification or inspection, my proper office है, औके, यह एक जिम्मेदारी बनती है, warehouse की पर की, कि वो जब अपने warehouse में goods, यहाँ पर store करता है, तो वो ऐसा रखे कि, atom-wise, okay, trace करना easy है, owner-wise trace करना easy है, सब mix करके न रखे, और जब हमारा officer, उसको physically verify करने आएगा, जब हमारा officer, physically verify करने आएगा, तो उसको पूरी facility, आपने देनी चाहें, so that, okay, GTA service, या railway, या by air, आप services दे रहे हो, आप registered होगे, और आप unregistered होगे, registered होगे, तो अच्छी बात है, unregistered है, तो भी आपको एक number लेना पड़ता है, वो number होता है, unique enrollment number, okay, underline करना, यह transporter को भी है, unique enrollment number आपको लेना पड़े है, अब 35.2 क्या कहता है, 35.2 कहता है, कि अगर आप transporter होगे, तो भी shall maintain records, okay, देखो, shall maintain the records, एक minute, record of consigner and consignee, okay, transporter भी होगा, तो उसको proper record की, कौन से बंदे का goods है, consigner, consignee कहा पहुचाना है, और details of goods, details of goods निचे दिया है, उसको यहाँ पे transporter को, goods की भी details maintain करनी पड़े है, अगर आप transporter हो, तो rule 58.4 के हिसाब से, shall maintain the records of goods transported, goods transported, delivered, goods stored in transit by him, along with, okay, GSTN of register consigner and consignee, for each of his branches, okay, तो यहाँ द्हान से सुनिएगा, okay, transporter को कितना goods transport किया, delivered किया, कितना goods stored किया, okay, in transit, और हर register sponsor, जो consigner या consignee है, उसके branch-wise, उसको GSTN maintain करना पड़ेगा, rule 58.1 एक कहता है, if transporter is registered, in more than one state or UT, then apply for unique common enrollment number, okay, for evable, EWB मतलब evable, now, okay, यह concept मैं थोड़ा आपको evable में समझाओगा, पर बस अभी इतना समझ लो, कि आप transporter हो, और आपके पास एक से ज़्यादा registration है, आपके पास एक से ज़्यादा registration है, तो आपको unique common enrollment number लेना पड़ेगा, और के दोनों में difference है, unique enrollment number मतलब आप जब unregistered हो, तब unique enrollment number है, और आपके पास एक से ज़्यादा registration होगे, सुनो, आपके पास एक से ज़्यादा registration होगे तो evable facility के लिए ये क्या होता है evable में देखेंगे evable facility के लिए आपको unique common enrollment number याने सभी registration का code generate करना पड़ेगा unique common enrollment number और वो evable में use करने के लिए आपको वो लेना पड़ेगा इस तरह से हमने यहाँ पे देगा good on, warehouse keeper record आप electronic form में maintain कर सकते हो देखो, electronic form में maintain कर सकते हो proper backup आपने लेना चाहिए okay, हमारे officer जब भी मांगेगा तब आपने सारे files और उसके password उसको देने चाहिए, okay, अगर आप manual record maintain कर रहे हो तो उसमें erase or over return नहीं होना चाहिए okay, manual record में records को serial number होने चाहिए, अब manual record बचे का, उस trip दिया है उन्होंने, अब तो सब electronic form में हो गया, okay, चली next, consequence of failure to maintain books up account, अगर आपने, हमने जो उपर आपको guide किया, किस type के records आपने maintain करने चाहिए, और वो आपने अगर maintain नहीं किये, वो आपने maintain नहीं किये, तो जो भी goods आपकी non-accounting होगी, या service की non-accounting होगी, वो deem supply मानी जाएगी, उसके ओपर tax payable होगा, मतलब अगर हमारे, आपके stock में ऐसा goods दिखा, जिसकी accounting नहीं हुई या आपने कोई ऐसी services प्रोवाइट की, जिसकी accounting नहीं हुई, तो वो deem supply माना जाएगा, और 73, 74 जो आगे chapter में मैं पढ़ा होगा, उसका action आपके against में हो जाएगा, और कि उसका action आपके against में हो जाएगा, उसके बाद में, retention of account, important, और कि section 36, अभी तक जो भी आप पढ़ रहते हैं, section 35 पढ़ रहते हैं, अब section 36 क्या कहता है, till the expiry of 72 months, नहीं सुनना, आपको books of account maintain करने पढ़ेंगे 72 months तक, याने 6 साल, okay, 6 साल, from the due date of furnishing annual return, याने, जो आपकी annual return की date है, वहाँ से 6 साल तक, let's take example, okay, मेरा current financial year है 22-23, तो 22-23 का annual return कब जाएगा, 31st December 23 को जाएगा, तो, okay, 31st December 23 को और वहाँ से 6 साल, याने मुझे, okay, 22-23 के records कब तक maintain करके रखने पता है क्या, okay, 31 December 2023 से लेके 6 साल, याने, मुझे यहाँ पे 6 साल अगर मैं लूँ, तो, okay, 6 साल आड कर दू, तो, 2029 तक, 22-23 के record, 22-23 के record, 2029 तक मुझे maintain करना है, तो, यह 6 साल कब से लिया जाएगा, 31st मास से नहीं, जो आपकी annual return की date थी, वहाँ से 6 साल, और अगर आपने annual return, आपने दिया होगा, 31 December को तो, वहाँ से 6 साल, पहले दिया होगा, तो, वहाँ से 6 साल, अगर आपने कोई अपील फाइल कर दिया होगी, तो, फिर हो सकता है, कि आपका 72 मंच का भी period, यहाँ पर बढ़ सकता है, क्यों, गौर्मेंट कहती है, कि देख भाई, तुन्हें अपील फाइल की, अब केस को लग गए 8 साल, तो 8 साल तो तुम्हें को मिंटेंट करना ही पड़ेगा, प्लस, जिस दिन अपील डिस्पोज हुई, उसके बाद में भी, ऐके, एटलिस वन यर तुझे रेकॉर्ड मिंटेंट करके रखने पड़ेंगे, समझ लो, मेरी अपील डिस्पोज हुई, आठ साल बाद और रही तो मुझे और एक साल याने नौ साल आपको जो है यहां पे यह मेंटेन करके रखना पड़ेगा तो अगर अपील मैटर होगा तो वन विचेवर इस लेटर वन यहर अस फाइनल दिस्पोजल अपील और रिविजन or 72 months from the date of furnishing and you'll return whichever is later so now in this way we have completed this complete chart of accounts and records done yes or no